हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो आप लोगों का एक बार फिर से इंजीनियर्स जेनी के यूट्यूब चैनल पे हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि all in one practice batch series में हमने तीन सेशंस कर लिए हैं, तो आज हम आते हैं प्रैक्टिस सेट फोर पे, जहां पर हम यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी में इल्यूमिनेशन का लास्ट पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बेटा, आज का टेबल ऑफ कंटेंट देखें कि क्या-क्या चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ लैम्प के बारे में। इसमें पिछली क्लासेस में हमने डिस्कस किया था हैलोजन लैम्प के बारे में, इनकैंडेसेंट लैम्प और नियॉन लैम्प के बारे में हमने डिस्कशन किया हुआ था। आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं gaseous discharge lamp के बारे में। gaseous discharge lamp के बारे में आज डिस्कशन करेंगे। इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे पहले sodium vapour lamp, sodium vapour lamp. दूसरा बेटा अगर देखा जाए तो हम डिस्कस करेंगे mercury vapour lamp, mercury vapour lamp. इसी में आपके हाई प्रेशर और low pressure mercury vapour lamp होते हैं। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो हम डिस्कस करने वाले हैं नियॉन लैम्प को ऑलरेडी हमने कल की क्लास में डिस्कस किया था, जो कि एक gaseous discharge lamp का एग्जाम्पल था, जिसको हमने कोल्ड कैथोड लैम्प बोला था। फिर हम डिस्कस करेंगे आर्क लैम्प के बारे में, जहां पर हम केवल और केवल एक carbon_arc lamp के बारे में डिस्कशन करेंगे, carbon_arc lamp के बारे में। उसके साथ साथ हम देखेंगे fluorescent lamp के बारे में कि fluorescent lamp क्या होता है। उसी में हम डिस्कस करने वाले हैं CFL के बारे में, कॉम्पैक्ट fluorescent lamp के बारे में। और लास्ट हम डिस्कस करेंगे LED के बारे में। तो ये कंप्लीट डिस्कशन हमारा आज की क्लास में रहेगा। तो ये क्लासेस में भी आपकी थोड़ी सी लंबी हो सकती हैं, बट ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इल्यूमिनेशन में, जो कि आपके एग्जामिनेशन में हर साल पूछे जाते हैं। तो इन सारे टॉपिक्स को आपको बहुत ध्यान से समझना होगा। तो चलिए एक मोटिवेशनल कोट्स के साथ हम शुरुआत करते हैं अपने लेक्चर की। कभी हार ना मानने की आदत ही एक दिन आपको बहुत बड़ी जीत दिलाती है। तो इसलिए बेटा आपको भी कभी हार नहीं माननी है, आपको कॉन्टिन्यूसली एफर्ट करते रहना है और तभी आप एक न एक दिन सफल होगे। चलिए यहाँ पर देखते हैं, पहला क्वेश्चन आते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, in a fluorescent lamp circuit the function of capacitor connected across starter, ये आपका है starter, connected across starter terminal is to, मतलब fluorescent lamp सर्किट में स्टार्टर टर्मिनल के अक्रॉस जो कैपेसिटर हम कनेक्ट करते हैं इसका फंक्शन क्या है। Option A improve the power factor, option B minimise interference, C produce high voltage to initiate discharge and option D limit starting current. तो इन सारे ऑप्शंस को अच्छे से समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा कि fluorescent lamp है क्या एक्चुअली। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे fluorescent lamp के बारे में।
तो जैसा कि बेटा आप इस फिगर में देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो पहला फिगर है, ये फिगर आपके fluorescent lamp का एक कंस्ट्रक्शनल डायग्राम बता रहा है और ये एक्चुअल फिगर है आपके fluorescent tube का। तो या इसी को आप ट्यूबलाइट भी बोलते हैं, जो fluorescent tube आपके पहले घरों में लगती थी ट्यूबलाइट, हालाँकि अब वो LED से रिप्लेस हो गई हैं, बट हाँ आज भी अगर कुछ जगह पे देखा जाए जैसे कॉमर्शियल बिल्डिंग्स वगैरह में, वहाँ पर हम अभी भी fluorescent tube का इस्तेमाल करते हैं। तो fluorescent lamp है क्या, पहले इसको हम समझते हैं। तो fluorescent tube एक्चुअली एक low pressure mercury vapour lamp होता है जिस पर हम फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग कर देते हैं। और ये फॉस्फर मटेरियल की जैसे ही कोटिंग आप करोगे तो ये फॉस्फर मटेरियल बेसिकली जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन निकलती है इसको विजिबल लाइट में कन्वर्ट कर देगा। और ये डिपेंड करेगा कि इसका जो कलर होगा वो डिपेंड करेगा कि आप किस तरह के फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग किए हुए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप जिंक सिलिकेट की कोटिंग कर रहे हैं तो कलर ग्रीन हो जाएगा, या कैडमियम बोरेट की कोटिंग करते हैं तो पिंक कलर आ जाता है, या कैडमियम होलोफॉस्फेट की आपने कोटिंग की है तो ये कलर आपका वाइट हो जाता है। तो ऐसे डिफरेंट ये डिपेंड करता है कि किस तरह का आप फॉस्फर मटेरियल उसके ऊपर कोट किए हुए हैं। तो fluorescent lamp है क्या एक्चुअली? तो हम ये लिख सकते हैं कि fluorescent tube is fluorescent tube या lamp is basically a low pressure low pressure mercury mercury vapour lamp mercury vapour lamp on which on which on which phosphor phosphor material material is coated coated which convert which convert ultraviolet radiation ultraviolet violet radiation into visible light, into visible light. क्या चीज़ें आपको पता चली कि नॉर्मली जो fluorescent tube है वो एक low pressure mercury vapour lamp है जिस पर हम फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग कर देते हैं और यही फॉस्फर मटेरियल जो भी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आ रहा है, प्रोड्यूस हो रहा है due to the gaseous discharge, इसको विजिबल लाइट रेज में कन्वर्ट कर देता है। तो बेटा जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे क्लियरली कि ये आपके fluorescent tube है और इसी fluorescent tube में हम क्या करते हैं, यहाँ पर ये आपके दो इलेक्ट्रोड्स हमने लगा दिए, ये आपके साइड में क्या है, इलेक्ट्रोड्स हैं और इसी के अंदर हमने आर्गन को फिल कर दिया है और मरकरी के क्रिस्टल्स को भी रख दिया है। यहाँ पर हमने क्या फिल कर दिया, यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये आपके आर्गन होते हैं और प्लस हम इसी में क्या करते हैं, मरकरी क्रिस्टल भी फिल कर देते हैं। तो इसीलिए हमने बोला कि नॉर्मली ये क्या है, एक low pressure mercury vapour lamp है। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हम सप्लाई देते हैं। जैसे ही आपने यहाँ पे सप्लाई दिया तो नॉर्मली स्टार्टिंग के लिए आपको हाई वोल्टेज की ज़रूरत होती है, बट रनिंग कंडीशन में अगर देखा जाए तो नॉर्मली आप अब लो वोल्टेज सप्लाई दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड कर रहे हैं with the help of ballast. तो यहाँ पे बैलास्ट का काम क्या होता है, बैलास्ट का काम हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करना है फॉर स्टार्टिंग। तो अगर इसका ऑपरेटिंग प्रिंसिपल आप देखो बेटा, तो इस fluorescent tube के अंदर हम आर्गन रख देते हैं और उसके साथ साथ मरकरी के क्रिस्टल भी रखे हुए हैं, या एक्चुअली मरकरी रखा हुआ है। अब अगर हम देखें कि जैसे ही आप सप्लाई देते हो तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट क्या करेगा या सिंपली बालास्ट क्या करेगा, एक हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करेगा और इस हाई वोल्टेज इंपल्स के कारण ये आर, आर्गन क्या हो जाएगा, आपका डिस्चार्ज हो जाएगा। मतलब यही आपका क्या करेगा, एक डिस्चार्ज इनिशिएट करेगा और इसके डिस्चार्ज इनिशिएट करने के कारण इतनी हीट प्रोड्यूस हो जाती है जो कि मरकरी को वेपराइज कर देती है। हमने क्या बोला, हमने जैसे ही वोल्टेज अप्लाई किया, बैलास्ट क्या करेगा, एक हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करेगा और इस हाई वोल्टेज इंपल्स के कारण आर्गन डिस्चार्ज होगा और डिस्चार्ज होने के कारण अब ये इनफ हीट प्रोवाइड करता है जो कि मरकरी को वेपराइज कर देता है। और जैसे ही मरकरी वेपराइज होगी बेटा, एक अल्ट्रावायलेट रेडिएशन निकलता है और इसी के ऊपर हमने क्या किया, इसी के ऊपर हमने फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग कर दी है। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पर आपके फॉस्फर मटेरियल की इस ग्लास ट्यूब के ऊपर ही हमने किसकी कोटिंग कर दी है, फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग कर दी है। यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर यही जो है फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग है। ये किसकी कोटिंग हमने की है, फॉस्फर मटेरियल की, और ये इस अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को कन्वर्ट कर देगा विजिबल लाइट रेज में। तो ये चीज़ आपको समझ में आई है कि fluorescent tube क्या है, एक low pressure mercury vapour lamp है जिस पर हम फॉस्फर मटेरियल की क्या कर देते हैं, कोटिंग कर देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर आर्गन, यही आपके क्या हैं, ये देखिए आर्गन के क्रिस्टल्स वगैरह हैं। तो हम क्या करते हैं, जैसे ही और इसी के अंदर यहाँ पे देखिए तो एक लिक्विड मरकरी होती है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जैसे ही वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट होता है और ये इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट एक हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करता है, जिसके कारण ये आर्गन एक डिस्चार्ज इनिशिएट करता है। और जैसे ही ये डिस्चार्ज इनिशिएट करेगा तो अब ये इतनी हीट प्रोवाइड कर देगा कि जो भी आपकी लिक्विड मरकरी है ये लिक्विड मरकरी वेपराइज हो जाती है और एक अल्ट्रावायलेट रेडिएशन प्रोड्यूस कर देती है। बट यहाँ पर हम जो फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग करते हैं, ये कोटिंग उस अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को कन्वर्ट कर देगी। किसमें कन्वर्ट कर देती है, विजिबल लाइट रेज में।
अब बात आती है कि इसके जो लाइट की कलर होती है, तो बेटा यहाँ पे जो लाइट की कलर होगी वो अलग-अलग होती है, वो डिपेंड करेगी कि आपने किस फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग की है। डिफरेंट मटेरियल के लिए लाइट का कलर डिफरेंट होता है। Is it clear? तो हम ये लिख सकते हैं कि व्हेन, यहाँ पर लिख सकते हैं when voltage is applied, when high voltage impulse is, यहाँ पे लिख सकते हैं when high voltage impulse is, high voltage impulse is applied with the help of, with the help of, help of ballast, with the help of ballast, क्या होगा बेटा? Argon, argon initiates, initiates discharge, argon initiate discharge and produces, and produces enough heat, enough heat to vaporize, to vaporize mercury, to vaporize mercury. Clear है? तो यहाँ पर ये low pressure mercury vapour lamp है जिसमें हम जैसे ही वोल्टेज अप्लाई करेंगे देन यहाँ पर बैलास्ट क्या करेगा, हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करेगा जो कि आर्गन को, अ, डिस्चार्ज, आर्गन, अ, को इनिशिएट कर देगा डिस्चार्ज प्रोड्यूस करने के लिए, और ये इतना इनफ हीट प्रोड्यूस कर देता है ताकि मरकरी क्या हो जाए, वेपराइज हो जाए। तो ये लिक्विड मरकरी क्या हो जाती है, वेपराइज हो जाती है, और जिसके कारण एक जिसके कारण एक अल्ट्रावायलेट रेडिएशन प्रोड्यूस होता है। तो हमेशा ध्यान रखना है, एक अल्ट्रावायलेट रेडिएशन प्रोड्यूस होता है। तो यही इसी ट्यूब के ऊपर हमने क्या किया है, फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग की है जो कि इस रेडिएशन को विजिबल लाइट रेज में कन्वर्ट कर देता है। नेक्स्ट अगर बेटा देखा जाए यहाँ पर कि fluorescent lamp जो होते हैं, इन fluorescent lamp में अगर हम देखें इनकी लाइफ कितनी होगी, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको ध्यान में रखने हैं बेटा। यहाँ पर अगर इनकी लाइफ देखी जाए तो इसकी लाइफ जो है वो लगभग लगभग 6000 घंटे होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके साथ साथ अगर देखा जाए कि इनके कलर, तो इसका कलर किस पे डिपेंड करेगा, फॉस्फर मटेरियल की, कौन से फॉस्फर मटेरियल की आप कोटिंग करते हैं। तो colour depends on, depends on phosphor, depends on phosphor material. Next अगर देखा जाए एफिशिएंसी की, तो यहाँ पे नॉर्मली जो एफिशिएंसी होती है वो लगभग लगभग 60 ल्यूमेन पर वॉट होती है। तो fluorescent lamp की एफिशिएंसी 60 ल्यूमेन पर वॉट होती है। अगर हम बात करें इसके एप्लीकेशन की बेटा, तो इसके एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पे हैं। एप्लीकेशंस इसका देखा जाए तो रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स में, रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स और उसके साथ साथ अगर देखें तो हम बहुत सारे शॉप्स वगैरह में भी इनका इस्तेमाल करते हैं। तो रेजिडेंशियल बिल्डिंग एंड शॉप्स में हम इसका यूज़ करते हैं। तो लाइफ 6000 घंटे है, colour depends on the phosphor material, efficiency 60 lumen पर वॉट है, application residential buildings and shops में होगा। क्या है ये? एक low pressure mercury vapour lamp. Sir आप कई बार इन चीज़ों को बता रहे हो, ये केवल इसलिए बता रहा हूँ ताकि ये सारी चीज़ें आपको याद हो जाएं। तो low pressure mercury mercury vapour lamp है जिस पर हम फॉस्फर मटेरियल की कोटिंग कर देते हैं और यही मटेरियल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को विजिबल लाइट रेज में कन्वर्ट कर देता है। क्लियर? तो आते हैं हम अपने क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि in a fluorescent lamp circuit the function of capacitor connected across the starter terminal is. तो ध्यान रखना है कि यहाँ पर स्टार्टर टर्मिनल के अक्रॉस ही हम क्या करते हैं, कैपेसिटर कनेक्ट करते हैं और इसका काम क्या है, इसका काम केवल और केवल जो भी रेडियो इंटरफेरेंस आ रहा है उसको मिनिमाइज करने के लिए होता है। तो जो भी रेडियो इंटरफेरेंस नॉर्मली अगर देखा जाए कि इनके ड्रॉबैक्स क्या हैं बेटा, तो यहाँ पर fluorescent lamp का ड्रॉबैक अगर हम डिस्कस करें तो fluorescent lamp में ड्रॉबैक अगर देखा जाए तो दो तरह के ड्रॉबैक हैं। पहला, ये एक रेडियो इंटरफेरेंस प्रोड्यूस करता है। पहला क्या है, radio interference, radio interference produce करता है। और दूसरा अगर देखा जाए इसका ड्रॉबैक तो फ्लिकर, यहाँ पर क्या होता है, लैम्प फ्लिकर होता है, या इसी को हम बोलते हैं स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट। क्या होता है, स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट। तो ध्यान रखना है यहाँ पे लैम्प फ्लिकर हो सकता है या स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट भी हो सकता है। तो ये जितने भी आपके fluorescent tube होते हैं वो रेडियो इंटरफेरेंस भी प्रोड्यूस करते हैं और उसके साथ साथ फ्लिकरिंग इफेक्ट भी प्रोड्यूस करते हैं या स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट। हम इस रेडियो इंटरफेरेंस को मिनिमाइज अगर हमें करना है तो हम स्टार्टर टर्मिनल के अक्रॉस कैपेसिटर कनेक्ट कर देंगे एक लो वैल्यू का, लगभग 0.05 माइक्रोफैरेड का, जो कि रेडियो इंटरफेरेंस को मिनिमाइज कर देता है। देन टू मिनिमाइज, ध्यान रखना, to minimize radio interference, radio interference, interference a capacitor is, a capacitor is connected across, connected across, ध्यान रखना मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, connected across starter terminal, across starter terminal. तो ध्यान रखना है कि जब भी अगर देखा जाए कि रेडियो इंटरफेरेंस को आपको मिनिमाइज करना है तो आप स्टार्टर टर्मिनल के अक्रॉस एक कैपेसिटर कनेक्ट कर देंगे। नॉर्मली यहाँ पर हम दो तरह के स्टार्टर का यूज़ करते हैं, या तो हम थर्मल स्टार्टर का यूज़ कर सकते हैं या glow type starter, but mostly हम ग्लो टाइप स्टार्टर का ही इस्तेमाल करते हैं। और अगर देखा जाए इस कैपेसिटेंस की वैल्यू कितनी होती है, 0.05 माइक्रोफैरड होती है। तो पॉइंट जीरो फाइव माइक्रोफैरड का एक कैपेसिटर स्टार्टर टर्मिनल के क्रॉस अगर आप कनेक्ट कर देते हो बेटा तो ये रेडियो इंटरफेरेंस को मिनिमाइज कर देगा। Is that clear? तो यहाँ पर दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। बैलास्ट का यूज़ किस लिए किया? हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करने के लिए और उसके साथ साथ करंट को लिमिट करने के लिए। दूसरा अगर देखा जाए कि स्टार्टर का यूज़ किस लिए है, इसको हम स्टार्ट करने के लिए, हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करने के लिए। नेक्स्ट तीसरा अगर देखा जाए यहाँ पर कि नॉर्मली आप कैपेसिटर जो स्टार्टर टर्मिनल के क्रॉस कनेक्ट करते हो उसके कारण क्या होगा, ये रेडियो इंटरफेरेंस को मिनिमाइज कर देगा। तो अब हम क्वेश्चन पे आते हैं कि जो भी कैपेसिटर आप कनेक्ट कर रहे हो across the starter terminal is to improve power factor, नहीं, पावर फैक्टर अगर इंप्रूव करना है तो आप सप्लाई टर्मिनल के अक्रॉस हमेशा कैपेसिटर कनेक्ट करते हो। मिनिमाइज रेडियो इंटरफेरेंस, हाँ करेक्ट है बेटा, रेडियो इंटरफेरेंस को मिनिमाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक कैपेसिटर स्टार्टर टर्मिनल के अक्रॉस कनेक्ट कर देते हैं। नेक्स्ट अगर है produce high voltage to initiate discharge, इसके लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, इसके लिए हम बैलास्ट का इस्तेमाल करते हैं। तो ballast is used to provide high voltage to initiate the discharge. Limit starting current, तो ये भी फंक्शन किसका होता है, ये भी फंक्शन आपके बैलास्ट का है। तो अगर देखा जाए तो बैलास्ट के दो फंक्शन है, पहला हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करता है, हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड कर रहा है, और दूसरा अगर देखें तो लिमिट कर रहा है करंट को, तो लिमिट कर रहा है करंट को, लिमिट स्टार्टिंग करंट। तो ध्यान रखना है बेटा, इसी स्टार्टिंग करंट को ये क्या करता है, लिमिट करता है। कोई भी पूछे बैलास्ट के कितने फंक्शन है, दो फंक्शन है। पहला फंक्शन क्या है, ये हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करेगा, और उसके साथ साथ अगर देखा जाए बेटा कि यहाँ पे दूसरा फंक्शन क्या है इसका, तो सेकंड फंक्शन अगर हम देखें तो इसका सेकंड फंक्शन बेटा ये है कि ये स्टार्टिंग करंट को लिमिट कर देता है। क्लियर? तो यहाँ पे आपको सारे आंसर पता हो गए होंगे। तो आंसर यहाँ पे क्या है, मिनिमाइज रेडियो इंटरफेरेंस। जब भी fluorescent lamp में रेडियो इंटरफेरेंस को मिनिमाइज करना होता है तो स्टार्टर टर्मिनल के क्रॉस एक कैपेसिटर हम कनेक्ट कर देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which of the following statement is not true regarding CFL। Means CFL के रिगार्डिंग अगर देखा जाए तो कौन-कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है। तो पहले यहाँ पर देखा जाए तो हम CFL के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे, और जैसे ही आप डिस्कशन करोगे तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए पहले हम बात कर लेते हैं CFL की। CFL क्या है बेटा? तो नॉर्मली ये fluorescent lamp ही है, लेकिन हमने इसको क्या बोला है, इसको हमने नाम दिया है कॉम्पैक्ट fluorescent lamp. कौन सा लैंप है? CFL। CFL का फुल फॉर्म क्या होगा? Compact fluorescent lamp.
अगर देखा जाए यहाँ पर तो ये अलग-अलग साइजेस में आते हैं और अलग-अलग वॉटेज में आते हैं। पाँच वॉट हो सकता है, CFL अगर देखें तो पाँच वॉट के भी आते हैं, सात वॉट के भी आते हैं, नौ के आते हैं, ग्यारह के आते हैं, अट्ठारह वॉट के सी एफ एल्स आते हैं या चौबीस वॉट के। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के CFL आते हैं जो कि दो सौ बीस वोल्टेज पे डिज़ाइन किए जाते हैं। अगर हम बात करें CFL है क्या, तो मैंने पहले भी बताया कि यार fluorescent lamp है क्या, ये एक low pressure mercury vapour lamp है जिस पर हम इलेक्ट्रॉन इमिसिव मटेरियल की कोटिंग कर देते हैं। तो CFL क्या है, it is, it is a low pressure, it is a low pressure mercury, mercury vapour lamp, mercury vapour lamp coated with, coated with, coated with electron emissive material, electron emissive material. तो बेटा अगर हम बात करें यहाँ पर कि नॉर्मली आपका CFL क्या है, CFL एक low, low pressure mercury vapour lamp है जिस पर हम इलेक्ट्रॉन इमिसिव मटेरियल की कोटिंग कर देते हैं। सर ये इलेक्ट्रॉन इमिसिव मटेरियल क्या है यार, यही फ्लोरोसेंट मटेरियल है। क्या है ये, यही आपके फ्लोरोसेंट मटेरियल हैं, फ्लोरोसेंट मटेरियल, ठीक है। यहाँ पर आप CFL को देख पा रहे हो, कुछ इस तरीके के अलग-अलग शेप के CFL आपके मार्केट में मिलते हैं। अगर हम देखा जाए तो यहाँ पर CFL में हम इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट का इस्तेमाल करते हैं। CFL में किसका इस्तेमाल करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट का इस्तेमाल करेंगे। और इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट का काम क्या होता है, करंट को लिमिट करना, और उसके साथ साथ इसका मेन फंक्शन जो होता है वो हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करना, ताकि ये डिस्चार्ज को इनिशिएट कर सके। अगर हम बात करें CFL की, high electronic ballast is used in CFL, clear है। आप देखेंगे इसी, इसी के अंदर जो है, इसी के अंदर हम इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो यहाँ पर इसकी एफिशिएंसी अगर बेटा आपसे पूछी जाए कि इसकी एफिशिएंसी कितनी होती है, तो इसकी एफिशिएंसी CFL की लगभग लगभग पचास से नब्बे ल्यूमेन पर वॉट की है। मतलब ट्यूबलाइट की तुलना में अगर हम कॉम्पैक्ट fluorescent lamp को देखें तो इसका साइज़ कम हो जाता है, because हम यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट का यूज़ करते हैं। आप जैसे अगर मेरे से ये पूछोगे कि सर हम fluorescent lamp का इस्तेमाल कर रहे थे, तो fluorescent lamp में क्या होगा, ट्यूबलाइट का इस्तेमाल कर रहे हो तो इसका इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट भी, इसका साइज़ भी ज़्यादा रहता है, उसके साथ साथ आप एक लॉन्ग ट्यूब का इस्तेमाल करते हो। लेकिन जब आप कॉम्पैक्ट fluorescent lamp में आते हो तो यहाँ पर आप नॉर्मली इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट का यूज़ करते हो जो इसके साइज़ को काफ़ी कम कर देता है। और उसके साथ साथ यहाँ पर हम क्या यूज़ कर रहे हैं बेटा, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट का हम इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण इसके साइज़ को ये काफ़ी कॉम्पैक्ट कर दे रहा है। तो बालास्ट ना यूज़ करके हम इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट का इस्तेमाल करते हैं जो कि इसके साइज़ को काफ़ी रिड्यूस कर देता है, जिसके लिए इसका नाम क्या होता है, कॉम्पैक्ट fluorescent lamp.
नेक्स्ट अगर देखा जाए यहाँ पर तो एफिशिएंसी हमने आपको बता दिया है 50 से 90 ल्यूमेन पर वॉट होती है। लाइफ अगर आपसे पूछे तो इसकी लाइफ भी क्या होती है, ज़्यादा होती है, लगभग लगभग 8000 घंटे इसकी लाइफ हो जाती है। अगर बेटा इसके एप्लीकेशंस की बात करें कि इसको हम कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं, मैं आपको हर बल्ब में, हर लैंप में क्या बता रहा हूँ, एफिशिएंसी, लाइफ, इसके कलर और उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो इसके एप्लीकेशंस के बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं। इसका मेन पर्पस केवल इतना है कि एग्जामिनेशन में इस सेगमेंट से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एप्लीकेशन अगर देखा जाए तो इसका वाइड रेंज ऑफ एप्लीकेशन है, आप इसको ऑफिसेस वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो कॉन्फ्रेंस हॉल में इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो इसको शॉप्स वगैरह में यूज़ कर सकते हैं, डोमेस्टिक पर्पज़ पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप बिल्डिंग्स वगैरह में यूज़ करते हैं जहाँ पे आपको यूनिफॉर्म इल्यूमिनेशन की रिक्वायरमेंट है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं इसका एप्लीकेशन क्या है, used where, used where uniform illumination is required. ध्यान रखना वहाँ वहाँ यूज़ करेंगे जहाँ पे आपको यूनिफॉर्म एल्यूमिनेशन की रिक्वायरमेंट होती है। क्लियर है बेटा? तो यहाँ पे CFL आपको समझ में आ गया होगा। CFL fluorescent lamp ही है, मतलब एक low pressure mercury vapour lamp ही है जो कि इलेक्ट्रॉन एमिसिव मटेरियल की उस पर हम कोटिंग कर देते हैं। फंक्शन वगैरह सारी चीज़ें सेम है, बट यहाँ पर हम बालास्ट की जगह इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट का इस्तेमाल करते हैं जो इसके साइज, साइज़ को काफ़ी कॉम्पैक्ट कर देता है। इफिशियंसी 50 से 90 ल्यूमेन पर वॉट होती है, लाइफ 8000 घंटे होती है। एप्लीकेशन अगर देखा जाए तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं जहाँ पे हमें यूनिफॉर्म इल्यूमिनेशन की ज़रूरत होती है। Normally we are using this type of lamp in offices, conference halls, shops, residential buildings etcetera. Clear है बेटा? ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो अब हम आते हैं अपने क्वेश्चंस पे कि हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगर देखा जाए ये पूछ रहा है कि which of the following statement is not true regarding C F L. C F L मतलब कॉम्पैक्ट fluorescent lamp है। क्या है बेटा ये? कॉम्पैक्ट fluorescent, fluorescent lamp, इसका मतलब हो गया कॉम्पैक्ट fluorescent lamp. इससे के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट या कथन सही नहीं है? An electronic ballast is use for high voltage starting, correct है, क्योंकि डिस्चार्ज इनिशिएट करने के लिए आपको हाई वोल्टेज की ज़रूरत होती है तो उसके लिए हम इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट का इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन ए करेक्ट है। It is a low pressure mercury vapour lamp coated with fluorescent material, second statement भी सही है। CFL क्या है? एक low pressure mercury vapour lamp है जिसपे हम फ्लोरोसेंट मटेरियल से कोटिंग करते हैं। It consumes very high electricity, बेटा ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। नॉर्मली अगर इसकी इफिशियंसी देखा जाए तो इफिशियंसी हाई होती है नॉर्मली 50 से लेकर 90 ल्यूमेन पर वॉट की, और ये आपके लो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है।
तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है। स्टेटमेंट अगर देखा जाए तो स्टेटमेंट सी जो है वो इनकरेक्ट है, ट्रू नहीं है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? आपका आंसर सी हो जाएगा। Option C it consumes very high electricity, ये गलत है, it consumes low electricity. Option D देखा जाए बेटा, एन यहाँ पर 100 नहीं होगा, एन 18 वॉट, ध्यान रखना, An 18 watt C F L produces illumination equivalent to 100 watt incandescent lamp, एकदम करेक्ट है बिकॉज इसकी ल्यूमिनस एफिशिएंसी ज़्यादा होती है। 18 वाट का CFL इतना इल्यूमिनेशन प्रोड्यूस कर देगा जो कि आप 100 वाट के इनकैंडेसेंट लैम्प से प्रोड्यूस कर रहे हो। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि 18 वाट इतनी लाइट प्रोड्यूस करता है, उतनी लाइट आप 100 वाट के इनकैंडेसेंट लैम्प से प्रोड्यूस कर पाओगे। तो इसकी जो लैम्प एफिशिएंसी है वो काफ़ी हाई होती है। तो ऑप्शन डी भी करेक्ट है। तो यहाँ पर बेटा इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट का यूज़ करेंगे, low vapour pressure mercury lamp है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो 18 वाट का CFL इतना इल्यूमिनेशन प्रोड्यूस करता है जो 100 वाट के इनकैंडेसेंट लैम्प के बराबर होता है। लेकिन ऑप्शन सी गलत है कि it consumes very high electricity, electricity ये कम कंज्यूम करता है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो यार कि ये आपके क्रॉम्पटन वगैरह के इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट हैं। ये क्या है? ये आपका इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट है, इसी को हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट। क्लियर है? यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट आप यूज़ करते हैं फ्लोरोसेंट वगैरह लैम्प में, और ये सिंपली आप बालास्ट भी बोल सकते हो या इलेक्ट्रॉनिक बालास्ट। और यहाँ पे देख सकते हैं आप कि इसके अंदर जो पीसीबी लगी होती है, इस पीसीबी में क्या है, इस पीसीबी में यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका स्टेप अप ट्रांसफार्मर है, जो कि क्या करेगा, एक हाई वोल्टेज इम्पल्स प्रोवाइड करेगा लगभग लगभग 450 वोल्ट तक का। यहाँ पर आप देख रहे सकते हो कि यहाँ पर जो है ये इन्वर्टर सर्किट है बेटा, ये कंप्लीट आपकी इन्वर्टर सर्किट है। क्या है इन्वर्टर? इन्वर्टर का काम क्या है कि नॉर्मली इन्वर्टर क्या करेगा, डीसी को एसी में, नॉर्मली जो इन्वर्टर है वो डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये आपके रेक्टिफायर सर्किट्स हैं। ये क्या है बेटा, आपके रेक्टिफायर सर्किट्स हैं। रेक्टिफायर का काम यहाँ पे सिंपली क्या है कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करना। और नेक्स्ट यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक सीरीज रजिस्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये करंट को क्या कर रहा है, लिमिट कर रहा है, तो सीरीज रजिस्टर है। तो यहाँ पर अगर इलेक्ट्रॉनिक बैलास्ट को आप देखोगे तो ये सिंपल इसमें क्या है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर है, इन्वर्टर है, रेक्टिफायर है और रजिस्ट, सीरीज रजिस्टर एलिमेंट्स हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट है सी ऑप्शन। ये हाई इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम नहीं करेगा, लो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। क्लियर? तो आई थिंक ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है यार, यहाँ पर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि fluorescent material zinc silicate is used in fluorescent tube gives colour.
मतलब जो फ्लोरोसेंट मटेरियल हमारा है यहाँ पर जिंक सिलिकेट, ये कौन सा कलर आपको देता है। नॉर्मली हम क्या कर रहे हैं कि हम इसके ट्यूब के ऊपर एक फॉस्फर मटेरियल जो कि जिंक सिलिकेट है उसकी कोटिंग कर दे रहे हैं, और ये क्या करेगा, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को विजिबल लाइट रेज में कन्वर्ट कर देता है। और नॉर्मली अगर इसका कलर देखा जाए तो इस जिंक सिलिकेट का कलर बेटा ग्रीन होता है। क्या कलर होता है यहाँ पर? ग्रीन। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? आंसर आपका ग्रीन हो जाएगा, करेक्ट। अब बात आती है कि ब्लू, ब्लूइश वाइट या पिंक, ये सब कलर आप किस तरह से प्रोड्यूस कर पा रहे हो। तो अलग-अलग आपके फॉस्फर मटेरियल है और उनका कलर भी अलग-अलग होता है। तो यहाँ पे मैं मेंशन करूँगा फॉस्फर मटेरियल, फॉस्फर मटेरियल बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। और यहाँ पर मैं मेंशन करूँगा कि उनके कलर क्या हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे फॉस्फर मटेरियल की, तो सबसे पहला जिंक सिलिकेट, जिंक सिलिकेट। तो बेटा अगर मैं आपसे पूछूँ कि जिंक सिलिकेट का कलर क्या है, आप बोलोगे ग्रीन कलर है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कैल्शियम टंगस्टन टंगस्टेट की, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कैल्शियम, कैल्शियम टंगस्टेट की। कैल्शियम टंगस्टेट की अगर कलर देखा जाए तो इसका कलर आपका ब्लू हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कैडमियम बोरेट, अगर आपका phosphor bronze material cadmium borate का होता है तो कलर कैसा होगा? कैडमियम बोरेट के केस में अगर देखा जाए तो इसका कलर जो है वो ड्राई लाइट होता है, ड्राई लाइट होता है, या इसी को हम बोल सकते हैं कि ये वाइट कलर होगा। नेक्स्ट अगर बात करें कि अगर सपोज कैल्शियम होलोफॉस्फेट है, कैसा है बेटा यहाँ पर? Calcium holophosphate, holophosphate, calcium holophosphate है तो यहाँ पर जो कलर होगा, एक मिनट यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया बेटा, ये ड्राई लाइट या वाइट कलर जो है ये आपके कैल्शियम होलोफॉस्फेट का है, ड्राई लाइट, ड्राई लाइट और वाइट कलर, और वाइट कलर ये किसका है? कैल्शियम होलोफॉस्फेट का। कैडमियम बोरेट का कलर जो है वो पिंक होता है, कैडमियम बोरेट का कलर कैसा होगा? पिंक होगा। नेक्स्ट अगर मैग्नीशियम टंगस्टेट है, मैग्नीशियम, ये बेटा सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इम्पोर्टेंट भी हैं। मैग्नीशियम टंगस्टेट है अगर, तो कलर कैसा होगा? यहाँ पे कलर ब्लूइश वाइट हो जाएगा, ब्लूइश वाइट कलर हो जाएगा। तो ये सारे कलर हमने बता दिए कि जिस तरह के फॉस्फर ब्रॉन्ज मटेरियल आप कोट करोगे उसी तरह का आपका कलर मिलता जाएगा। जैसे आपने जिंक सिलिकेट किया तो यहाँ पे ग्रीन कलर आंसर हो जाएगा। ब्लू कलर कैसे मिलेगा बेटा? ब्लू कलर हमेशा कैल्शियम टंगस्टेट से मिलेगा। पिंक कलर कैसे मिलेगा? पिंक कलर हमेशा कैडमियम बोरेट से मिलेगा। ब्लूइश वाइट कलर का फॉर्मेशन हो रहा है, इसका मतलब वहाँ पर मैग्नीशियम टंगस्टेट है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है।
तो बहुत ज़्यादा नहीं याद करना है सारा, ये बेसिकली कुछ ऐसे फॉस्फर मटेरियल हैं जिसकी कोटिंग हम करते हैं अपने fluorescent lamp में। याद रखना है, पहला क्या है जिंक सिलिकेट, दूसरा कैल्शियम टंगस्टेट, तीसरा कैडमियम बोरेट, चौथा कैल्शियम होलोफॉस्फेट, पांचवा मैग्नीशियम टंगस्टेट। ग्रीन कलर कैसे होगा जिंक सिलिकेट से, ब्लू कलर कैसे होगा कैल्शियम टंगस्टेट से, और अगर हम बात करें कि ब्लूइश वाइट कलर कैसे होगा तो मैग्नीशियम टंगस्टेट। टंगस्टेट अगर आ गया तो समझ जाइए कि ब्लू रहेगा, अगर कैल्शियम टंगस्टेट है तो ब्लू, और अगर मैग्नीशियम टंगस्टेट है तो ब्लूइश वाइट। पिंक कलर है तो कैडमियम बोरेट, ग्रीन कलर है तो जिंक सिलिकेट। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, आंसर ए हो जाएगा। चलिए आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा कि which type of starter is used for fluorescent lamp. मतलब जो आप fluorescent lamp use कर रहे हो उस fluorescent lamp में आप किस तरह के स्टार्टर का इस्तेमाल करते हो। तो हमने आपको बताया कि नॉर्मली हम दो तरह के स्टार्टर का यूज़ करते हैं। कितने तरह के स्टार्टर का हम इस्तेमाल करते हैं? दो तरह के। पहला, there are two types of starter, there are two types of, two types of starter. कौन कौन से? पहला अगर देखा जाए तो इसको हम बोलते हैं ग्लो टाइप, और दूसरा अगर देखें तो दूसरा है हमारा thermal type starter, thermal type starter. तो दो तरह के स्टार्टर का इस्तेमाल होता है, ग्लो टाइप और थर्मल टाइप। जैसा कि यहाँ पे आप फिगर में देख पा रहे हो, ये आपके ग्लो टाइप स्टार्टर हैं और दूसरा आप देख सकते हो ये थर्मल टाइप स्टार्टर है। थर्मल टाइप स्टार्टर में हम क्या करते हैं, एक बाईमेटेलिक स्ट्रिप का इस्तेमाल करते हैं। तो शुरू में ये क्या है कि जैसे ही कांटेक्ट में आता है एक हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करेगा, लेकिन जैसे ही ये हीटअप होगा देन ये क्या करेगा, बाईमेटेलिक स्ट्रिप बेंड हो जाती है और ये आपका सर्किट ओपन हो जाता है, जिसके कारण अब हम नॉर्मल सप्लाई वोल्टेज मेंटेन कर पाते हैं। तो स्टार्टिंग में हाई वोल्टेज हम यहाँ पे स्टार्टर की मदद से प्रोड्यूस कर रहे हैं और उसके बाद एक नॉर्मल सप्लाई वोल्टेज हम यहाँ पर प्रोड्यूस कर पा रहे हैं। तो नॉर्मली अगर देखा जाए मोस्टली जो है वो ग्लो टाइप स्टार्टर का इस्तेमाल होता है। तो mostly, mostly glow type starter is used, glow type starter, starter is used. तो अगर आपसे पूछा जाए कि मोस्टली कौन से स्टार्टर का इस्तेमाल करते हैं, ग्लो टाइप स्टार्टर का इस्तेमाल करते हैं, and it is a basically voltage operated device. कैसी डिवाइस है बेटा? वोल्टेज ऑपरेटेड डिवाइस है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है? ये आपका जो फिगर है ये किसका है? ग्लो टाइप स्टार्टर का। और अगर हम बात करें ये किसका है तो ये आपके थर्मल टाइप स्टार्टर का है। तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि कितने तरह के fluorescent lamp में स्टार्टर यूज़ होते हैं। दो तरह के, ग्लो टाइप और थर्मल टाइप। मोस्टली हम यूज़ करते हैं ग्लो टाइप स्टार्टर और ये वोल्टेज ऑपरेटेड डिवाइस होता है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आते हैं। अगला क्वेश्चन बेटा कह रहा है कि which one of the following is incorrect regarding LED. LED के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है, ये हमें बताना है। तो बेटा सबसे पहले हम ये समझेंगे कि LED का मतलब क्या है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ऐसे आपके डिफरेंट LED बल्ब्स मार्केट में अवेलेबल हैं जो कि आपके डिफरेंट बल्ब्स को रिप्लेस कर रहे हैं। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो डेकोरेशंस वगैरह में या एडवर्टीजमेंट वगैरह में भी हम LED बल्ब्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये सारे के सारे क्या हैं, आपके LED बल्ब्स हैं। नॉर्मली जो LED का फुल फॉर्म होता है बेटा, LED को हम बोलते हैं light emitting, light emitting diode. क्या बोला जाता है? Light emitting diode. और इसका अगर सर्किट सिंबल देखें तो सर्किट सिंबल कुछ ऐसा होता है, मतलब कि ये एक सेमीकंडक्टर डिवाइस होता है, पीएन जंक्शन सेमीकंडक्टर डिवाइस होता है, जिसमें आप जैसे ही इलेक्ट्रिक करंट पास करोगे तो रिकॉम्बिनेशन होने लगता है और उसके कारण ये हमेशा लाइट को क्या कर देगा, इमिट कर देगा। तो LED किस प्रिंसिपल पे वर्क करेगा कि जब भी हम इसके थ्रू करंट, जब भी हम इसको फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करते हैं तो इसके थ्रू एक करंट पास होगी और इसके जैसे ही करंट पास होगी तो ये क्या करेगा, रिकॉम्बिनेशन होने लगेगा यहाँ पर इलेक्ट्रॉन और होल्स का, जिसके कारण ये लाइट इमिट करता है। क्लियर है? तो LED का ये क्या है, सर्किट सिंबल है, लाइट इमिटिंग डायोड का सर्किट सिंबल है। क्लियर है? ये नॉर्मली क्या होते हैं, आपके पीएन जंक्शन डायोड होते हैं, लेकिन जैसे ही हम क्या करेंगे, इसके थ्रू करंट पास कराएँगे तो ये हमेशा लाइट को क्या करते हैं, एमिट करते हैं। यहाँ पर अगर देखा जाए LED के बारे में तो LED के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है बेटा जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। क्या है LED बेसिकली, क्या है? It is a light emitting, light emitting diode. और अगर देखा जाए इसमें तो normally it works, it works on the principle of, on the principle, principle of electro, electroluminescence, electroluminescence. तो हमेशा ध्यान रखना है कि ये किस प्रिंसिपल पे वर्क करेंगे, ये हमेशा इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंस के प्रिंसिपल पे वर्क करेंगे। इसका मतलब कि whenever, whenever, whenever current is flowing, current is flowing through, current is flowing through LED, LED, a light is, light is produced, produced, a light is produced. Clear है? मतलब जब भी करंट इसमें क्या करेगी, फ्लो करेगी, तो यहाँ पर लाइट क्या हो जाएगा, प्रोड्यूस हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नॉर्मली इसमें क्या है, एक ब्रिज रेक्टिफायर सर्किट का हम इस्तेमाल करते हैं और ये रेक्टिफायर सर्किट एसी को किस में कन्वर्ट कर देता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है। और यही डीसी वोल्टेज हम अप्लाई कर देते हैं डिफरेंट आपके LED. यहाँ पे बहुत सारी LED क्या होती हैं, कनेक्टेड होती हैं, तो ये LED पे हमने प्रोवाइड कर दिया और जैसे ही करंट इसके थ्रू पास होगी ये लाइट को क्या कर देगा, एमिट कर देगा।
क्लियर है? तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इन LED की जो एफिशिएंसी की अगर हम बात करें बेटा तो इनकी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि ऐसा कोई लैम्प बताइए जिसकी एफिशिएंसी क्या हो, हाईएस्ट हो, तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि हाईएस्ट एफिशिएंसी होती है, हाईएस्ट एफिशिएंसी होती है और नॉर्मली अगर देखा जाए तो 120 से लेके 200 ल्यूमेन पर वॉट तक की। मतलब अगर देखा जाए कि मोस्टली सबसे ज़्यादा हाई एफिशिएंसी कि, किसकी होती है, लाइट एमिटिंग डायोड की होती है, LED लैंप्स की होती हैं। इसकी एफिशिएंसी 120 से लेकर 200 ल्यूमेन पर वॉट की है। अगर आपसे पूछा जाए कि हाईएस्ट लाइफ स्पैन किसका होता है तो इसका लाइफ स्पैन भी क्या है, हाईएस्ट है बेटा। और अगर देखा जाए ये लाइफ स्पैन तो यहाँ पर लगभग लगभग चालीस हज़ार घंटे इसका लाइफ स्पैन होता है। तो 40 से पचास हज़ार घंटे का इसका लाइफ स्पैन होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी किसकी है, LED की है। सबसे ज़्यादा लाइफ स्पैन किसका है, LED का है, कितना, चालीस हज़ार घंटे। उसके साथ साथ अगर देखा जाए कि CFL में क्या होता था, हमें वार्मिंग अप टाइम की ज़रूरत होती थी। CFL में क्या होता था कि नॉर्मली आर्गन को डिस्चार्ज इनिशिएट करने के लिए और इनफ हीट प्रोड्यूस करने के लिए ताकि ये वेपराइज कर सके मरकरी को, तो वहाँ पे हमें कुछ वार्म अप टाइम की ज़रूरत होती है। लेकिन LED में कोई भी वार्मिंग अप टाइम की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं no warming, no warming up time, time as CFL need. जैसा कि CFL में ज़रूरत होती थी वार्मिंग अप टाइम की, तो यहाँ पे LED में कोई भी वार्मिंग अप टाइम की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप करंट पास कराओगे इमीडिएटली ये क्या होगा, ग्लो कर जाएगा, मतलब लाइट प्रोड्यूस हो जाएगा। उसके साथ साथ अगर देखा जाए कि लाइट जो है इसका कलर जो है डिफरेंट कलर हम यहाँ पे ऑब्टेन कर सकते हैं और बेसिकली इसके ऑपरेशन के लिए हमें डीसी की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पे एक और पॉइंट आप लिख सकते हैं, DC is, DC is required. यहाँ पे पॉइंट बेटा क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे पॉइंट हम मेंशन कर सकते हैं कि इसके ऑपरेशन के लिए हमें किसकी रिक्वायरमेंट होती है। नॉर्मली इसके ऑपरेशन के लिए हमें डीसी की रिक्वायरमेंट होती है। DC is required for operation. तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने ब्रिज रेक्टिफायर का इस्तेमाल किया है ताकि हम इस एसी को डीसी में कन्वर्ट कर सकें और ये ऑपरेशन प्रोवाइड कर सके अपना या ऑपरेट कर सके। अगर हम इसके एप्लीकेशंस की बात करें तो बेटा LED का जो एप्लीकेशंस है, ध्यान रखना LED के जो एप्लीकेशंस हैं इनके एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पे होंगे। जैसे अगर देखा जाए तो इंडिकेटिंग लैम्प्स, जितने भी आपके इंडिकेटिंग लैम्प्स होते हैं उन सारे जगह पे आप LED का इस्तेमाल कर रहे हो प्रेजेंट टाइम में। उसके साथ साथ अगर देखें पैनल बोर्ड इंस्ट्रूमेंट में, पैनल बोर्ड इंस्ट्रूमेंट में, पैनल बोर्ड इंस्ट्रूमेंट में भी हम LED का ही यूज़ करते हैं एज एन इंडिकेटिंग लैम्प्स। उसके साथ साथ अगर देखा जाए ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल्स में, नेक्स्ट अगर देखा जाए ट्रैफिक सिग्नल्स में, ट्रैफिक सिग्नल्स में, ट्रैफिक सिग्नल्स में, इन सारे जगह पे उसके साथ साथ अगर देखें लाइटिंग वगैरह के लिए तो प्रेजेंट टाइम में हम किसका यूज़ कर रहे हैं, हम हमेशा यूज़ कर रहे हैं इस समय LED का ही। क्यों? Because इसकी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा है, इसका लाइफ स्पैन बहुत ज़्यादा है और उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो यहाँ पर कोई भी वार्मिंग अप टाइम की ज़रूरत नहीं है, इमीडिएट लाइट को क्या कर रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है। और नॉर्मली अगर देखा जाए तो LED जो है वो आपके ट्यूब के फॉर्म में भी अवेलेबल है और उसके साथ साथ दो फीट, चार फीट, आठ फीट के लेंथ तक के ट्यूब के भी फॉर्म में ये अवेलेबल प्रेजेंट टाइम में हैं या बल्ब के फॉर्म में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये LED है और ये LED बल्ब के फॉर्म में अवेलेबल है। तो यहाँ पर अगर हम देखा जाए कि यहाँ पर हमें देखें कि LED के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। पहला हाई लैम्प एफिशिएंसी करेक्ट है बेटा, इसकी एफिशिएंसी हाई होती है, कितनी, 120 से लेके 200 ल्यूमेन पर वॉट तक की एफिशिएंसी है। Require warming up time as CFL गलत है ये स्टेटमेंट, because यहाँ पर कोई भी वार्मिंग अप टाइम की ज़रूरत नहीं होती है। ये इंस्टेंट लाइट को क्या करेगा, प्रोड्यूस करेगा। Light of various colour can be obtain, ये करेक्ट है आपका, वेरियस कलर लाइट हम इससे ऑब्टेन कर सकते हैं। And DC is required for its operation, ये भी करेक्ट है। तो यहाँ पर एक स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, वो है ऑप्शन बी। तो हम ये बोल सकते हैं कि यार यहाँ पर वार्मिंग अप टाइम की रिक्वायरमेंट नहीं है, जैसे कि CFL में ज़रूरत होती है, तो LED में इसकी ज़रूरत नहीं है। क्या क्या पॉइंट्स LED में आपको ध्यान में रखने हैं बेटा। LED का फुल फॉर्म क्या है, लाइट इमिटिंग डायोड। ये नॉर्मली पीएन जंक्शन में होते हैं, सेमीकंडक्टिंग मटेरियल के बने होते हैं। यहाँ पर जैसे ही हम पीएन जंक्शन को फॉरवर्ड बायस में करेंगे, ये हमेशा क्या करेगा, यहाँ पर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो जाएगा और एक इलेक्ट्रोल्यूमिनेंस के कारण एक लाइट प्रोड्यूस कर देता है। इसमें कोई भी वार्मिंग अप टाइम की ज़रूरत नहीं होती है, जैसा कि CFL में ज़रूरत है। हाईएस्ट एफिशिएंसी होता है, हाईएस्ट लाइफ स्पैन लगभग चालीस हज़ार घंटे का होता है। और जैसा कि यहाँ पे आपको दिखाया गया है कि सिंपल एक डिफरेंट LEDs को हम इस्तेमाल कर रहे हैं किस तरह से, इसके डीसी ऑप, इसके ऑपरेशन के लिए हमें डीसी की रिक्वायरमेंट होती है। Is that clear? तो I think ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। तो आइए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है यार, which lamp does not have separate choke. कह रहा है कि कौन से लैंप में सेपरेट चोक की ज़रूरत नहीं होती है। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि चोक है क्या। नॉर्मली अगर देखा जाए तो हाई वोल्टेज इम्पल्स प्रोवाइड करने के लिए चोक का इस्तेमाल करते हैं। तो choke is use to is use to provide provide high voltage impulse. तो choke is use to provide high voltage impulse. High voltage impulse at the starting provide करने के लिए आप चोक का इस्तेमाल करते हैं। तो ये कह रहा है कि कौन सा ऐसा लैंप है जिसमें सेपरेट चोक की ज़रूरत नहीं होती है या सेपरेट चोक नहीं होता है। तो हम बात करेंगे यहाँ पर sodium_vapour_lamp है पहला, दूसरा अगर देखा जाए fluorescent lamp, तीसरा mercury_vapour_lamp। तो fluorescent lamp में आप देख रहे हो कि आप fluorescent lamp में भी जैसा आपने देखा कि वहाँ पर हमें सेपरेट चोक की बेटा ज़रूरत हो रही थी। वहाँ पे हमने क्या किया था, fluorescent lamp में सीरीज़ में एक सेपरेट चोक कनेक्ट कर दिया था, बालास्ट जिसको हमने बोला। mercury vapour lamp, तो fluorescent lamp क्या है, it is a type of low pressure mercury vapour lamp, तो वहाँ पे भी आपको सेपरेट चोक की ज़रूरत होती है। लेकिन sodium_vapour lamp एक ऐसा है जहाँ पे आपको सेपरेट चोक की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। यहाँ पर हम हाई वोल्टेज प्रोवाइड करने के लिए हाई लीकेज रिएक्टिव ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं, मतलब ऐसे ट्रांसफार्मर का हम यूज़ करते हैं जिसका लीकेज रिएक्टेंस काफ़ी हाई होता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। fluorescent lamp या mercury vapour lamp में अलग से हम बैलास्ट का यूज़ करते हैं, लेकिन sodium_vapour lamp में कोई भी बैलास्ट का हम सेपरेट यूज़ नहीं करते हैं। यहाँ पर आपके हाई लीकेज रिएक्टेंस का जो ट्रांसफार्मर है वही आपके हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करता है at the time of starting. तो ये चीज़ आपको क्लियर हो जानी चाहिए। तो अब हम यहाँ पे आंसर अगर देखें तो यहाँ पर हम मेथड ऑफ एलिमिनेशन से भी ध्यान में रख सकते हैं यार कि नॉर्मली मरकरी में सेपरेट यूज़ नहीं, सॉरी मरकरी में अगर देखा जाए तो सेपरेट यूज़ हो रहा था मरकरी में, क्योंकि हमने fluorescent lamp डिस्कस किया, यहाँ पे सेपरेट यूज़ होगा, यहाँ पे सेपरेट यूज़ होगा, लेकिन sodium_vapour lamp में सेपरेट यूज़ नहीं होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, केवल और केवल एक, ओनली sodium_vapour lamp. तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि sodium_vapour lamp, sodium vapour, vapour lamp does not have, does not have separate choke। ध्यान रखना है सेपरेट चोक या बालास्ट। sodium_vapour lamp में कोई भी सेपरेट चोक या बालास्ट नहीं होता है। तो चलिए वन बाय वन यहाँ पे हम तीनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। तीनों में fluorescent lamp we have already discuss, अब हम डिस्कस करने वाले हैं sodium_vapour lamp और mercury vapour lamp के बारे में। तो बेटा सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे sodium_vapour lamp। क्या है sodium_vapour lamp? नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर जो वेपराइजेशन हो रहा है वो सोडियम के क्रिस्टल का होता है। तो सिंपली अगर देखा जाए sodium_vapour lamp में आप क्या करते हो कि एक, अ, डबल वॉल्ड फ्लास्क का इस्तेमाल करते हो। यहाँ पे हमने क्या किया कि एक, यहाँ पे हमने एक फ्लास्क लिया और इस फ्लास्क के अंदर अगर देखा जाए तो ये हम लैम्प ट्यूब का इस्तेमाल कर रहे हैं, और इसी लैम्प ट्यूब के अंदर आप देखोगे बेटा कि हमने दो इलेक्ट्रोड रखे हैं, ये आपके दो इलेक्ट्रोड हो गए। उसके साथ साथ हम इसी के अंदर क्या फिल कर देते हैं, इसी के अंदर देखा जाए तो हम sodium_vapour lamp में नियॉन गैस फिल कर देते हैं और सोडियम के क्रिस्टल भर देते हैं। क्या होता है आपके नॉर्मली जो लैम्प ट्यूब होता है, इस लैम्प ट्यूब में हमने क्या किया, मेटेलिक सोडियम, नियॉन गैस और दो इलेक्ट्रोड्स हैं। तो इसके अंदर क्या है, इसके अंदर है आपका मेटेलिक सोडियम, मेटालिक सोडियम प्लस अगर देखा जाए तो इसी के अंदर क्या है, आपके नियॉन गैस है। तो हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कोई सेपरेट चोक हम नहीं लगा रहे हैं। हमने क्या किया, high reactance, high leakage reactance transformer की मदद से एक हाई वोल्टेज इंपल्स यहाँ पे प्रोवाइड किया। जैसे ही आप यहाँ पे हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करोगे बेटा, नियॉन आपका डिस्चार्ज हो जाएगा और नियॉन जैसे ही डिस्चार्ज होगा तो ये आपके अब इतनी हीट प्रोड्यूस कर देगा जिससे कि सोडियम वेपराइज होने लगे। और जैसे ही सोडियम आपका वेपराइज होने लगेगा देन यहाँ पर आपकी एक लाइट प्रोड्यूस हो जाती है और ये नॉर्मली जो लाइट होती है वो मोनोक्रोमैटिक होती है। कैसी होती है? मोनोक्रोमैटिक येलो लाइट होती है। तो याद रखना है sodium_vapour_lamp की लाइट कैसी होगी, मोनोक्रोमैटिक येलो लाइट होती है। sodium_vapour_lamp में अगर देखा जाए तो it consist of, it consist of क्या क्या कंसिस्ट है, discharge tube, it consist of discharge tube, मतलब वो नॉर्मली लैम्प ट्यूब जिसमें कि डिस्चार्ज क्या हो रहा है, इनिशिएट हो रहा है। कंटेनिंग डिस्चार्ज ट्यूब कंटेनिंग क्या क्या कंटेन किए हुए है, metallic sodium, containing metallic sodium comma neon gas, neon gas and two electrodes, and two, and two electrodes. Clear है बेटा? तो यहाँ पर नॉर्मली जो डिस्चार्ज ट्यूब होता है उसके अंदर दो इलेक्ट्रोड होते हैं, सोडियम होता है और उसके साथ साथ नियॉन गैस होता है। नॉर्मली जब हम क्या करते हैं, लीकेज रिएक्टेंस ट्रांसफार्मर की मदद से हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करेंगे, देन यहाँ पर नियॉन गैस क्या हो जाएगा, इनिशिएट हो जाएगा और डिस्चार्ज प्रोड्यूस कर देगा। तो नियॉन गैस स्टार्टिंग में नियॉन गैस क्या करेगा, it initiates, initiates discharge with, इसका कलर जो है वो रेड होगा, with red colour, with red colour and produces and develop और produces and develop enough heat, enough heat, enough heat to vaporise, to vaporise sodium, to vaporise sodium. ध्यान से आपको पढ़ना है पेशेंसफुली बेटा, क्योंकि ये चीज़ पढ़ने के बाद आपको कहीं भी कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और केवल और केवल इसी के क्वेश्चंस आपको लगाने भी हैं। तो हमने क्या बोला कि नॉर्मली जब भी हम हाई लीकेज ट्रांसफार्मर, मतलब यहाँ पे कोई सेपरेट चोक आप यूज़ नहीं कर रहे हो, हाई लीकेज ट्रांसफार्मर की मदद से हमने क्या किया है, एक हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड किया है ड्यूरिंग स्टार्टिंग, और ये लगभग लगभग कितना voltage at the time of starting provide कर रहा है बेटा, लगभग 450 वोल्ट। और जैसे ही ये आपके हाई वोल्टेज प्रोवाइड करेगा, आपका नियॉन गैस डिस्चार्ज इनिशिएट करेगा, और उसके साथ साथ अगर देखें तो अब ये इतनी हीट डेवलप कर देगा जो कि आपके मेटालिक सोडियम को वेपराइज कर देगा।
क्लियर है? जैसे ही सोडियम आपका वेपराइज होता है देन अब आपको इतने हाई वोल्टेज की ज़रूरत नहीं है बेटा। देन अब आप नॉर्मल वोल्टेज, लो वोल्टेज भी सप्लाई कर सकते हो ड्यूरिंग इट्स ऑपरेशन, और ये लगभग लगभग आप डेढ़ सौ वोल्ट तक अप्लाई, डेढ़ सौ वोल्ट तक सप्लाई करते हो। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अ, मतलब यहाँ पर अगर देखा जाए तो हम लिख सकते हैं high voltage, high voltage is required, is required at the time of starting, at the time of starting. कितना वोल्टेज? लगभग लगभग 450 वोल्टेज की रिक्वायरमेंट होती है at the time of starting. But अगर हम बात करें कि during operation, during operation low voltage जो है वो सफिशिएंट होता है। Low voltage is required, low voltage is required. तो ऑपरेशन के समय लो वोल्टेज है लगभग लगभग आपका 150 वोल्ट। तो हम क्या करते हैं नॉर्मली जो हमारे हाई लीकेज रिएक्टेंस ट्रांसफार्मर होते हैं इसमें टैपिंग्स होती हैं। शुरुआत में हम टैपिंग्स को ज़्यादा करके हाई वोल्टेज प्रोवाइड करते हैं, बट जैसे ही अगर देखा जाए कि एक बार आपका डिस्चार्ज इनिशिएट हो जाएगा देन अब हम, अ, टैपिंग्स को चेंज करके लो वोल्टेज प्रोवाइड करने लगते हैं और लगभग लगभग 150 वोल्ट तक। यहाँ पे अगर देखा जाए हाई लीकेज ट्रांसफार्मर के कारण इसका जो पावर फैक्टर होता है बेटा वो काफ़ी लो होता है, और इस लो पावर फैक्टर को इम्प्रूव अगर करना है तो हम इसके अक्रॉस एसी सप्लाई के अक्रॉस एक कैपेसिटर कनेक्ट कर देते हैं ताकि हमारा पावर फैक्टर क्या हो जाए, इम्प्रूव हो जाए। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, capacitor is connected, capacitor is connected, is connected across, across supply, is connected across supply to improve power factor. तो ध्यान रखना है पावर फैक्टर को इम्प्रूव करना है तो हमने क्या कर दिया, यहाँ पे कैपेसिटर को कनेक्ट कर दिया अक्रॉस द सप्लाई ताकि पावर फैक्टर क्या हो जाए, इम्प्रूव हो जाए। उसके साथ साथ अगर हम बात करें यार कि sodium_vapour_lamp का जो टाइम होता है फॉर फुल ग्लो ये लगभग लगभग 10 से 15 मिनट्स होता है। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो इसका यहाँ पे कुछ पॉइंट्स आप लिख दीजिए, important points related to sodium, sodium_vapour_lamp। क्या क्या आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ये आपको ध्यान में रखना है। पहला अगर देखा जाए तो normally time for full glow कितना होता है, time for full glow, full glow में आने के लिए लगभग लगभग आपके 10 से 15 मिनट लेता है। कितना लेता है, 10 से 15 मिनट लेता है। पावर फैक्टर अगर देखा जाए तो इसका क्या है, लो पावर फैक्टर है। उसके साथ साथ अगर देखें पावर फैक्टर को इम्प्रूव करना है तो हमने क्या किया, सप्लाई के अक्रॉस एक कैपेसिटर को कनेक्ट कर दिया। नॉर्मली अगर देखा जाए कि इसकी एफिशिएंसी कितनी है बेटा, एफिशिएंसी की अगर हम बात करें तो इसकी एफिशिएंसी हो जाती है लगभग लगभग 40 से 50 ल्यूमेन पर वॉट की। एफिशिएंसी 40 से 50 ल्यूमेन पर वॉट की। अगर हम बात करें कि इसके sodium vapour lamp के हम लाइट की बात करें कि इसका जो लाइट कलर होता है वो कैसा होगा, तो इसके प्रकाश का रंग कैसा होता है बेटा? ये मोनोक्रोमैटिक येलो होता है। क्या होता है? मोनोक्रोमैटिक, मोनोक्रोमैटिक येलो होता है, मतलब एक सिंगल येलो लाइट यहाँ पर रहती है। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो sodium vapour lamp का यूज़ कहाँ पे आप करोगे? स्ट्रीट लाइटिंग में, हाईवे लाइटिंग में, और नॉर्मली इसको हम हॉरिजॉन्टल कॉन्फ़िगरेशन में ही प्लेस्ड करते हैं। तो ये हमेशा ध्यान रखना, इट इज़ प्लेस्ड हॉरिजॉन्टली. कैसे प्लेस्ड होगा? हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड होगा, ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड होगा। अगर हम इसका यूज़ देखें सोडियम वेपर का, तो सोडियम वेपर का यूज़ कहाँ कहाँ पे होगा? स्ट्रीट लाइटिंग और हाईवे लाइटिंग में। तो यहाँ पे लिख सकते हैं sodium vapour lamp is, sodium vapour vapour lamp is used in, is used in street lighting, street lighting and highway lighting. तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो बेटा ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने होंगे। क्या क्या पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है? Sodium vapour lamp पे नॉर्मली क्या होता है? डिस्चार्ज ट्यूब जिसमें मेटेलिक सोडियम होता है, नियॉन होता है और दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं। जैसे ही आप रिएक्टिव ट्रांसफार्मर की मदद से हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करोगे लगभग साढ़े चार सौ वोल्ट का, तो यहाँ पर जो नियॉन गैस है वो इनिशिएट कर देगा डिस्चार्ज विथ रेड कलर, मतलब शुरू में इसका कलर रेड होगा, लेकिन जैसे जैसे ये हीट को डेवलप करेगा आपका धीरे धीरे सोडियम वेपराइज होने लगता है, और जैसे ही सोडियम वेपराइज हो जाएगा तो 10 से 15 मिनट बाद ये फुल ग्लो पे आ जाता है और इसका जो कलर होगा वो मोनोक्रोमैटिक येलो लाइट होता है। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो शुरुआत में हाई वोल्टेज इंपल्स की ज़रूरत होती है, जो कि हम इस यहाँ पर कोई चोक हम यूज़ नहीं करेंगे सेपरेटली। यहाँ पे हम सिंपल क्या यूज़ करते हैं बेटा, यहाँ पे हम simple high leakage reactance transformer का इस्तेमाल कर देते हैं। इसका पावर फैक्टर लो होता है और in order to improve its power factor we are connecting a capacitor across the supply mains, ताकि आपका पावर फैक्टर क्या हो जाए, इंप्रूव हो जाए। उसके साथ साथ इसकी इफिशियंसी आप देखें तो 40 से 50 ल्यूमेन पर वॉट है। अगर इसके लाइफ की बात करें, कोई भी इसके लाइफ की बात करेगा बेटा तो इसका लाइफ कितना होगा, अगर हम इसके लाइफ की बात करें तो इसका जो लाइफ स्पैन होगा वो लगभग लगभग 3000 घंटे होता है। तो लाइफ स्पैन कितना हो जाएगा, 3000 घंटे हो जाएगा। स्ट्रीट लाइटिंग में हम इसका इस्तेमाल करेंगे और ये टाइम फॉर फुल ग्लो 10 से 15 मिनट इसको हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड करते हैं। कैसे प्लेस्ड करते हैं? हमेशा हॉरिजॉन्टली। चलिए बेटा आते हैं दूसरे लैंप पे।
दूसरा लैंप क्या है यहाँ पर? Mercury vapour lamp. तो हम ये समझेंगे कि है क्या mercury vapour lamp. तो सिंपली ये भी एक gaseous discharge lamp ही है, लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो mercury vapour lamp आपके डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। अगर हम बात करें तो हम पढ़ेंगे यहाँ पर high pressure, high pressure mercury vapour lamp, high pressure mercury vapour lamp. किसकी बात करेंगे बेटा हम? High pressure mercury vapour lamp की बात करेंगे। तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो ये तीन तरह के होते हैं। पहला जिसको हम बोलते हैं एम ए टाइप। क्या बोला जाता है? M A type. M A से नाम से ही पता चल रहा है कि एम का मतलब मरकरी होता है, ए का मतलब आर्गन होता है। इसको हम बोलते हैं मरकरी आर्गन टाइप। क्या बोलते हैं? Mercury argon type lamp. तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो नॉर्मली हम जैसे ही यहाँ पर हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करेंगे तो आर्गन क्या करता है? इनिशिएट करता है डिस्चार्ज को। Argon initiates, initiates discharge. Discharge को आर्गन क्या कर देगा? इनिशिएट कर देगा and develop, and develop, develop enough heat, develop enough heat to vaporise, to vaporise mercury. ध्यान रखना है मरकरी। तो नॉर्मली हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक mercury vapour को फिल कर देते हैं और सॉरी मरकरी लिक्विड को, और जैसे ही यहाँ पर हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करोगे with the help of ballast और चोक, ये क्या करेगा, आर्गन को इनिशिएट कर देगा और डिस्चार्ज ये प्रोड्यूस करता है। अब ये इतनी हीट डेवलप कर देगा कि जो कि आपके मरकरी को, लिक्विड मरकरी को वेपराइज करने में सफिशियंट होती है। क्लियर है बेटा? तो यहाँ पर अगर टाइम ऑफ ऑपरेशन देखा जाए तो इसका टाइम ऑफ ऑपरेशन कितना होगा, लगभग लगभग चार से पाँच मिनट का होता है बेटा। अगर हम बात करें कि इसकी इफिशियंसी कितनी होगी तो इसकी इफिशियंसी 40 ल्यूमेन पर वॉट होती है। इफिशियंसी 40 ल्यूमेन पर वॉट होती है। और हमेशा ये ध्यान रखना कि it is always suspended, suspended या प्लेस्ड वर्टिकली। ध्यान रखना है sodium_vapour_lamp हमेशा क्या होता है, हॉरिजॉन्टली होता है, बट यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हो यार ये कैसे सस्पेंडेड है, वर्टिकली सस्पेंडेड है। उसके साथ साथ अगर देखें हम इसके लाइफ एक्सपेक्टेंसी की तो लाइफ कितना होता है, लगभग लगभग बीस हज़ार घंटे होते हैं। कितना लाइफ होता है इसका, बीस हज़ार घंटे होता है। और इसका इस्तेमाल हम कहाँ पे करते हैं, it is used in industrial lighting. तो इंडस्ट्रियल लाइटिंग वगैरह में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है बेटा? तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। Is that clear? कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। चलिए नेक्स्ट अगर देखा जाए तो दूसरा अगर देखें तो दूसरा है एम ए टी टाइप। कौन सा है? यहाँ पर अगर देखें सेकंड एम ए टी टाइप है, तो ध्यान रखना है सेकंड अगर देखें तो M A T type high pressure mercury vapour lamp होते हैं, जिनमें कोई भी चोक की ज़रूरत नहीं होती है, जिनमें कोई भी चोक की ज़रूरत नहीं होती है। तो एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ पे पेज नहीं है इसलिए मैं यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट लिख रहा हूँ बेटा, ये एक्स्ट्रा पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं।
In, in M A T type, M A T का मतलब क्या है कि मरकरी आर्गन टंगस्टन, ध्यान रखना एम ए टी का मतलब क्या होता है, मरकरी आर्गन टंगस्टन। तो ये आपको याद रखना है कि जो एम ए टी टाइप है, mercury argon tungsten high pressure mercury vapour lamp, high pressure mercury vapour lamp, इसमें क्या होगा कि कोई भी चोक की ज़रूरत नहीं है, no choke is, no choke is required. तो ये ध्यान रखना है, यहाँ पर कोई भी चोक की रिक्वायरमेंट नहीं होती है और इसलिए हम इसको एसी और डीसी दोनों पर ऑपरेट कर सकते हैं। Therefore, therefore can be operated, can be operated on AC as well as L with L as well as DC. तो ध्यान रखना है ये पॉइंट्स किसके लिए है, ये पॉइंट्स आपके mercury vapour, mercury argon tungsten type high pressure mercury vapour lamp के लिए है। तो एम ए टी टाइप के लिए है, यहाँ पर कोई चोक की रिक्वायरमेंट नहीं होती है और इसलिए हम इसको एसी और डीसी दोनों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट इसी में एक होता है एमबी टाइप। क्या होता है बेटा, एमबी टाइप होता है high pressure mercury vapour lamp. तो एमबी टाइप में अगर देखा जाए तो नॉर्मली इस एमबी का मतलब क्या है, मरकरी, और बी का मतलब होता है बायोनेट। बी का मतलब क्या होता है, बायोनेट होता है, या बी का मतलब बैलास्ट भी होता है यहाँ पर, तो बायोनेट या बैलास्ट। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसको हम किसी भी पोजीशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। It can be used, can be used in any position, in any position. तो ध्यान रखना है कि ये जो भी पॉइंट्स मैं लिख रहा हूँ ये सारे के सारे पॉइंट्स बेटा, ये सारे के सारे पॉइंट्स किसके लिए हैं, ये सारे के सारे पॉइंट्स मैं लिख रहा हूँ specially for high pressure mercury vapour lamp. क्यों? क्योंकि स्पेस नहीं होने के कारण मुझे इसको यहाँ पे लिखना पड़ रहा है। क्लियर है? तो यहाँ पे ये चीज़ आपको पता चल गई। चोक क्या है? Choke normally high voltage impulse provide करता है ड्यूरिंग स्टार्टिंग। अगर आपके एमबी टाइप है तो यहाँ पर, अ, एमबी का मतलब होता है मरकरी बायोनेट या बैलास्ट टाइप, इसको हम किसी भी पोजीशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। एमएटी टाइप अगर देखा जाए तो यहाँ पर कोई चोक की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए ये एसी और डीसी दोनों पर ऑपरेट किया जा सकता है। लेकिन जब अगर देखा जाए जहाँ पे चोक की ज़रूरत है वो कभी भी डीसी पे ऑपरेट नहीं हो सकते हैं। अगर आप चोक का इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो केवल एसी पे ऑपरेट होंगे। और अगर चोक की बात करें तो ये हाई वोल्टेज इंपल्स प्रोवाइड करता है। कैपेसिटर अगर देखा जाए तो हम कनेक्ट कर रहे हैं किसके क्रॉस, सप्लाई के क्रॉस, ताकि हम पावर फैक्टर को क्या कर सकें, इंप्रूव कर सकें। और हमेशा mercury वेपर लैम्प में कौन सा रेडिएशन प्रोड्यूस होता है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन प्रोड्यूस होता है। अब हम आते हैं बेटा यहाँ पर carbon arc lamp के बारे में। याद रखना ये सारी चीज़ें carbon arc lamp के लिए नहीं थी। अब हम बात करते हैं carbon arc lamp. तो ये जैसा आप देख पा रहे हो ये हमारा क्या है, carbon arc लैंप है बेटा। कौन सा लैंप है? Carbon arc lamp. यहाँ भी आप देख सकते हो carbon arc lamp है। तो नॉर्मली अगर देखो तो carbon arc lamp में ये आपका एनोड हो गया, मतलब ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है। कैसा है ये? पॉजिटिव है। और अगर देखा जाए तो ये पॉइंट आपका क्या है? ये पॉइंट जो पॉइंटेड है, ये पॉइंटेड पॉइंट आपका कैथोड है, मतलब ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड है। तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो carbon arc lamp में ये एक आर्क लैंप है और इसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। इसमें जो नेगेटिव इलेक्ट्रोड होता है बेटा वो हमेशा फिक्स इलेक्ट्रोड होता है और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को हम क्या करते हैं, इसको मूवमेंट प्रोवाइड करते हैं। तो मतलब अगर इसका सर्किट देखें तो कुछ इस तरीके का होगा। ये आपका नेगेटिव इलेक्ट्रोड है, नेगेटिव इलेक्ट्रोड, और नेगेटिव इलेक्ट्रोड हमेशा क्या होता है, हमेशा फिक्स होता है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर ये हमारा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है और ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड मूवेबल होता है और इसी के सीरीज़ में हम क्या यूज़ कर देते हैं, बालास्ट का इस्तेमाल कर देते हैं। क्लियर है? तो ये आपके क्या हैं, ये आपके पॉजिटिव इलेक्ट्रोड हैं। जैसे ही आप यहाँ पर वोल्टेज अप्लाई करोगे तो वोल्टेज अप्लाई करने पर नॉर्मली अगर देखा जाए तो नेगेटिव इलेक्ट्रोड पे लो टेम्परेचर आता है लगभग लगभग 2500 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि पॉजिटिव कार्बन इलेक्ट्रोड पे आपके लगभग लगभग 4000 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर आता है। इसीलिए इस हाई टेम्परेचर से डील करने के लिए हमने इसका जो सरफेस एरिया है वो ज़्यादा रख दिया है। तो बेसिकली carbon arc lamp में हमेशा ध्यान रखना कि जो डायमीटर होता है, diameter, diameter of positive electrode, positive electrode is twice of negative, is twice of negative. हमेशा ध्यान रखना है कि जो डायमीटर होता है पॉजिटिव इलेक्ट्रोड का वो नेगेटिव का दो गुना होता है, और यहाँ पर ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड का डायमीटर हम दो गुना इसलिए रख रहे हैं ताकि ये हाई टेम्परेचर को डील कर सके, और उसके साथ साथ अगर देखें तो ज़्यादा सरफेस एरिया होने के कारण ये स्टडी आउटपुट को भी प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है बेटा कि नॉर्मली हम जैसे ही ये आपके क्या है, ये आपका मूवेबल है, क्या है ये मूवेबल है, और ये आपके फिक्स हैं। तो हम क्या करते हैं कि जैसे ही हम इसको पहले क्या करते हैं, टच कराते हैं, और टच कराने के बाद जैसे ही हटाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, एयर गैप आएगा, जिसके कारण यहाँ पर आर्क प्रोड्यूस हो जाता है। क्या प्रोड्यूस हो जाता है बेटा, आर्क प्रोड्यूस हो जाता है और आपका बल्ब ग्लो कर जाता है। नॉर्मली ये इलेक्ट्रोड्स किसके बने होते हैं, कार्बन इलेक्ट्रोड के बने होते हैं, कार्बन के बने होते हैं बेसिकली। अगर हम बात करें कि यहाँ पर जो ल्यूमिनस एफिशिएंसी होती है, इसकी जो ल्यूमिनस एफिशिएंसी है वो कितनी है बेटा, तो काफ़ी कम होती है। सबसे ओल्डेस्ट आपका बल्ब होता है ये carbon arc lamp. नॉर्मली अगर देखा जाए इसकी एफिशिएंसी तो 9 ल्यूमेन पर वॉट की है। अगर हम इसकी लाइफ की बात करें बेटा तो इसकी लाइफ लगभग लगभग 8000 घंटे होती है, 8000 आवर्स होती है। और उसके साथ साथ अगर हम इसके एप्लीकेशंस की बात करें तो इसका एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पे है, इसका इस्तेमाल हम सिनेमा प्रोजेक्टर में करते हैं। कहाँ पे यूज़ होगा, सिनेमा प्रोजेक्टर में बेटा इसका इस्तेमाल होता है। उसके साथ साथ अगर देखें तो हम इसको सर्च लाइट में यूज़ करते हैं, सर्च लाइट में, और उसके साथ साथ हम इसको फ्लैश में भी यूज़ करते हैं। जो कैमरा का आपका फ्लैश होगा उसमें भी हम किसका इस्तेमाल करते हैं, उसमें भी हम carbon arc lamp का इस्तेमाल करते हैं। तो क्या क्या पॉइंट्स बेटा आपको ध्यान में रखने हैं। लाइफ स्पैन क्या है, 8000 घंटे, और इसका जो कलर है वो कैसा है, वाइट कलर की लाइट है। कैसी लाइट है यहाँ पर, वाइट कलर की लाइट है, ध्यान रखना है। तो carbon_arc_lamp में क्या क्या चीज़ें याद रखनी है। पहला, ल्यूमिनस एफिशिएंसी 9 ल्यूमेन पर वॉट है, लाइफ 8000 घंटे है। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो हमेशा डायमीटर जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड का है वो 2 गुना है नेगेटिव इलेक्ट्रोड से। उसके साथ अगर देखा जाए तो इसका use cinema projector, search light, flash camera में होता है। और आर्क को यहाँ पर अगर देखा जाए carbon_arc_lamp में इलेक्ट्रोड हमेशा कार्बन के बने होते हैं। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। तो हमने वन बाय वन तीनों लैंप्स के बारे में डिस्कशन किया, sodium_vapour_lamp के बारे में, mercury_vapour_lamp के बारे में और इसके टाइप के बारे में भी, चाहे वो आपके मरकरी आर्गन टाइप हो या मरकरी आर्गन टंगस्टन टाइप हो या मरकरी बायोनेट कैप टाइप हो। और फिर हमने डिस्कस किया carbon_arc_lamp के बारे में। तो अब आते हैं हम अपने क्वेश्चंस पे। बेटा अगर अपने क्वेश्चंस की हम बात करें तो दो लिस्ट दिया हुआ है, लिस्ट 1 और 2। आपको सेलेक्ट करना है correct code given in the option. बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। carbon_arc_lamp का जो लाइट कलर होता है बेटा वो कैसा होता है, वो वाइट होता है। तो carbon_arc_lamp वाइट हो गया, मतलब ए का 3, तो ए का 3 या तो ए हो सकता है या डी हो सकता है। तो बाकी दोनों ऑप्शन आपके गलत हो गए। दूसरा sodium_vapour_lamp की बात करें तो मोनोक्रोमैटिक येलो लाइट होती है। कैसी येलो लाइट होती है sodium_vapour_lamp में? तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ऑप्शन बी का 1 हो गया, बी का 1 मतलब अभी भी अगर देखा जाए तो ए या डी हो सकता है। mercury_vapour_lamp की बात करें तो मरकरी वेपर की लैम्प की जो लाइट होती है बेटा, हमेशा ध्यान रखना कि mercury_vapour_lamp की जो लाइट होती है वो हमेशा ग्रीनिश ब्लू होती है। कैसी होती है? ग्रीनिश ब्लू होती है। तो ध्यान रखना है mercury_vapour_lamp की लाइट जो है वो ग्रीनिश ब्लू होती है। हमने शायद यहाँ पे mercury_vapour_lamp का लाइट कलर नहीं लिखा हुआ है। लाइट कलर आप देख पा रहे हो कि ये कैसा है, ये ग्रीनिश है। तो नॉर्मली ये लाइट जो है वो ग्रीनिश ब्लू होती है। क्लियर? तो mercury_vapour_lamp की लाइट कैसी है? ग्रीनिश ब्लू, मतलब सी का 4 है, सी का यहाँ पे 4 है। तो ऑप्शन ए करेक्ट है बेटा, ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो गया। और यहाँ पे हैलोजन लैम्प की बात करें तो हैलोजन लैम्प की जो लाइट होती है बेटा वो हमेशा येलो वाइट होती है हैलोजन लैम्प की। नियॉन लैम्प की अगर लाइट की बात करें तो नियॉन लैम्प की लाइट ब्लू कलर की होती है। क्लियर है? तो यहाँ पर क्या क्या याद रखना है, carbon_arc_lamp की लाइट कैसी होती है? वाइट। sodium_vapour_lamp की light monochromatic yellow, mercury_vapour_lamp की लाइट ग्रीनिश ब्लू होती है, हैलोजन लैम्प की लाइट हमेशा क्या होती है? येलो वाइट, और नियॉन लैम्प की लाइट क्या होती है? ब्लू कलर की होती है। Is that clear?
नेक्स्ट, ये सारे के सारे पॉइंट्स यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। आ, सारे के सारे पॉइंट्स अगर हम बात करें कि यहाँ पर carbon arc lamp, carbon arc lamp, ये सारे के सारे पॉइंट्स अगर मेंशन करें तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं यार उनके कलर के बारे में। तो ऐसा करते हैं यहाँ पे कि मैं आपको एक टेबल बना देता हूँ बेटा, जहाँ पर हम उसके एप्लीकेशंस के बात करें बात करेंगे, उसके साथ साथ उसके एफिशिएंसी, लाइफ आवर्स, कलर की बात करेंगे, ये सारी चीज़ें हम एक साथ बात करेंगे। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर हम बात करते हैं, ये ध्यान दीजिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमने लिख दिया लैम्प, फिर उसके बाद यहाँ पर हमने लिख दिया एफिशिएंसी, एफिशिएंसी मैं बात कर रहा हूँ इसकी ल्यूमेन पर वॉट में। उसके बाद हमने यहाँ पर देखा लाइफ, कि लाइफ इसका कितना है, ये बात कर रहा हूँ मैं आवर्स में। फिर उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे कलर की, कलर की, और देन उसके बाद हम बात करेंगे इसके एप्लीकेशन की। क्लियर है? तो ये सारे लैम्प्स के लिए मैं लिखूंगा, ध्यान रखना ये सारी चीज़ें मैं सारे लैम्प्स के लिए मेंशन करने वाला हूँ, तो ये सारे पॉइंट्स आपको बेटा ध्यान में रखने हैं। क्लियर है? तो आते हैं, सबसे पहले डिस्कस करते हैं यार, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर sodium_vapour_lamp के लिए कि sodium_vapour_lamp की एफिशिएंसी कितनी है। तो जैसा कि आप जानते हो यहाँ पर बेटा, जैसा कि आप जानते हो sodium_vapour_lamp की बात करें तो sodium_vapour_lamp की एफिशिएंसी, फर्स्ट लैम्प की बात करेंगे कौन सा है, sodium_vapour_lamp, sodium_vapour_lamp। तो आपको बताना है sodium_vapour_lamp की एफिशिएंसी कितनी है, बताया हमने 40 से 50 ल्यूमेन पर वॉट। अगर हम बात करें इसके लाइफ की, तो इसका लाइफ कितना है बेटा, इसकी लाइफ की बात करें तो लगभग लगभग 3000 घंटे इसकी लाइफ होती है। अगर इसके कलर की बात करें तो इसका कलर कैसा होता है, मोनोक्रोमैटिक। कैसा कलर होता है, मोनोक्रोमैटिक येलो होता है बेटा। अगर हम इसके एप्लीकेशन की बात करें तो इसका एप्लीकेशन कैसा है, इसका इस्तेमाल हम स्ट्रीट लाइटिंग में करते हैं। कहाँ पे यूज़ करते हैं, स्ट्रीट लाइटिंग में। नेक्स्ट दूसरा अगर हम बात करें सेकंड, तो सेकंड बात कर रहे हैं बेटा हम carbon_arc_lamp की। carbon_arc_lamp, अगर carbon_arc_lamp में देखा जाए तो नॉर्मली इसका जो एफिशिएंसी होगा वो 9 ल्यूमेन पर वॉट होगा। इसका लाइफ आवर्स अगर देखा जाए तो लगभग 8000 घंटे होता है। इसका लाइट अगर देखा जाए तो carbon_arc_lamp में वाइट लाइट होती है और इसका यूज़ हम कहाँ पे करते हैं, फ्लैश कैमरा में यूज़ करते हैं। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो सिनेमा प्रोजेक्टर में इस्तेमाल करते हैं। तो फ्लैश कैमरा के साथ साथ सिनेमा प्रोजेक्टर में यूज़ करेंगे। नेक्स्ट अगर देखा जाए बेटा तो हम बात करते हैं यहाँ mercury_vapour_lamp की। ये सारे के सारे आपको मंत्र याद करने हैं। mercury_vapour_lamp, अगर हम mercury_vapour_lamp की बात करें तो लगभग लगभग 40 ल्यूमेन पर वॉट इसकी एफिशिएंसी है। 20,000 घंटे इसका लगभग लगभग आपका आवर्स जो है वो लाइट का स्पैन है।
नेक्स्ट अगर देखा जाए तो mercury vapour lamp अगर देखें तो mercury vapour lamp की जो लाइट कलर होता है वो हमेशा क्या होता है, याद रखना है, ग्रीनिश ब्लू कलर होता है। कैसा है? ग्रीनिश ब्लू कलर होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इसका यूज़ कहाँ पे करते हैं, इसका इस्तेमाल हम इंडस्ट्रियल, ध्यान रखना इंडस्ट्रियल लाइटिंग में करते हैं। ये सारे के सारे पॉइंट्स बेटा आपको याद रखने हैं, ये सारे के सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पे स्पेस बचा हुआ है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे लिख सकते हैं। हम बात करते हैं इनकैंडेसेंस लैम्प की। इनकैंडेसेंस लैम्प की तो इनकैंडेसेंट लैम्प में अगर देखा जाए तो यहाँ पर इसका जो एफिशिएंसी होगा वो एफिशिएंसी कितनी होगी इनकैंडेसेंट लैम्प की, 10 से लेके 14 ल्यूमेन पर वॉट इसकी एफिशिएंसी होती है। अगर इसकी लाइफ देखें तो सबसे कम होती है लगभग लगभग 1000 घंटे। उसके साथ साथ अगर देखें इसका लाइट कलर तो बेटा इसका लाइट कलर हमेशा वाइट होता है। और नेक्स्ट अगर इसका यूज़ देखा जाए तो नॉर्मली इसका इस्तेमाल हम जनरल लाइटिंग पर्पज़ के लिए करते हैं। तो जनरल लाइटिंग के लिए आप किसका यूज़ करते हो, इनकैंडेसेंट लाइट बल्ब का इस्तेमाल करते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें नियॉन लैम्प का, नियॉन लैम्प तो बताइए आप नियॉन लैम्प की जो एफिशिएंसी है वो हमने कल की क्लास में डिस्कस की थी, लगभग 15 से लेके 40 ल्यूमेन पर वॉट की होती है। इसका जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो लगभग लगभग 10,000 घंटे होता है बेटा, 10,000 घंटे। नियॉन लैम्प का अगर कलर देखा जाए तो नॉर्मली ब्लू कलर होता है। अगर आप मरकरी नियॉन का इस्तेमाल करते हैं तो कैसा कलर होता है, इसका कलर जो होता है वो ब्लू कलर होता है। और इसका यूज़ हमेशा किस में करते हैं, एडवर्टीजमेंट में करते हैं। याद रखना है इसका यूज़ कहाँ पे होता है, एडवर्टीजमेंट में होता है। तो इनकैंडेसेंट बल्ब भी हो गया, नियॉन लैम्प भी हो गया। नियॉन लैम्प का इस्तेमाल इनकैंडेसेंट हमेशा एडवर्टीजमेंट में करते हैं। नेक्स्ट CFL की बात करें बेटा, अगर कॉम्पैक्ट fluorescent lamp की बात करें तो CFL का लगभग लगभग 50 से लेके 90 ल्यूमेन पर वॉट क्या है, ल्यूमिनस एफिशिएंसी है। उसके साथ साथ इसका 8000 घंटे CFL का क्या है, CFL का अगर देखा जाए लाइफ स्पैन कितना है, लगभग लगभग 8000 घंटे है। उसके साथ साथ अगर देखें तो यहाँ पर जो कलर होता है वो किस पे डिपेंड करता है, it depends on phosphor material. Phosphor material इसका कलर किस पे डिपेंड करेगा, फॉस्फर मटेरियल पे। जैसे जिंक सिलिकेट आप कर रहे हो तो ग्रीन कलर हो जाएगा। रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स में इसका इस्तेमाल होता है और इसका कलर तो हमें बता दिया, ये इसका इस्तेमाल कहाँ पे होगा, इसका इस्तेमाल रेजिडेंशियल, रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स वगैरह में होता है, या जहाँ पे आपको यूनिफॉर्म इल्यूमिनेशन की ज़रूरत होती है वहाँ पे इसका आप यूज़ करने वाले करते हो। नेक्स्ट बेटा अगर हम बात करें फ्लोरो हेलोजन लैम्प की, हेलोजन लैम्प की अगर हम बात करें कि हेलोजन लैम्प का इस्तेमाल आप कहाँ पे करते हो तो नॉर्मली इसका जो एफिशिएंसी होता है वो उनतालीस ल्यूमेन पर वॉट होता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए यहाँ पर तो इसका जो इसका जो लाइफ स्पैन होगा वो लगभग लगभग आपके 2000 घंटे होता है। ये आपके स्पेशल टंगस्टन टाइप फिलामेंट है जिसमें हेलोजन वेपर हम इनर्ट गैस के साथ मिक्स कर देते हैं। इसका कलर जो होता है वो येलो वाइट होता है, ध्यान रखना इसका कलर कैसा होता है, येलो वाइट होता है। इसका इस्तेमाल हम फ्लड लाइट्स वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं या इंडोर वगैरह स्टेडियम में हम इसका यूज़ करते हैं लाइटिंग के लिए स्पोर्ट्स वगैरह में। नेक्स्ट बेटा अगर हम बात करें यहाँ पे LED की, लाइट एमिटिंग डायोड की, तो LED अगर देखा जाए तो सबसे हाईएस्ट एफिशिएंसी होता है 120 से लेके 200 ल्यूमेन पर वॉट की। तो हाईएस्ट एफिशिएंसी किसकी है, LED की है। लोएस्ट पावर कंजप्शन किसका है, LED का है। नेक्स्ट अगर देखा जाए इसकी लाइफ तो लगभग लगभग चालीस हज़ार घंटे इसका लाइफ स्पैन होता है, चालीस हज़ार घंटे। LED का जो कलर होता है ये भी डिपेंड करेगा कि इसके light emitting semiconductor material कैसे हैं, किस पे डिपेंड करेगा, depends on light emitting, light emitting, emitting semiconductor, S C का मतलब सेमी कंडक्टर मटेरियल, कि कौन से light emitting semiconductor material आप इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं। नॉर्मली इसको इंडिकेटिंग लैम्प में, पैनल बोर्ड में, कंट्रोल स्विचेस में या ट्रैफिक सिग्नल्स में, ऑटोमोबाइल्स में, इन सारे जगह पे हम LED का इस्तेमाल करते हैं। तो बेटा ये सारे के सारे लैम्प हैं। एक टेबल आप बनाओगे बहुत अच्छे से और उस टेबल में आप क्या लिखने वाले हो, types of lamp, efficiency, hours या लाइफ स्पैन, कलर और एप्लीकेशन। और उस टेबल को अगर आप याद कर लेते हो केवल इन दो टेबल्स को, तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में हो जाएंगे। तो अब हम आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है match list one and list two, हमें दोनों लिस्ट को क्या करना है, मैच करना है। तो आपको बताना है carbon_arc_lamp। बेटा carbon_arc_lamp का इस्तेमाल आप कहाँ पे करते हैं, सिनेमा प्रोजेक्टर में carbon_arc_lamp यूज़ होगा। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो हम इसका इस्तेमाल सर्च लाइट और फ्लैश कैमरा में करते हैं। तो कैमरा में आप जो फ्लैश होता है उसमें carbon_arc_lamp भी यूज़ होता है। हेलोजन लैम्प का इस्तेमाल आप कहाँ पे करते हैं, तो हेलोजन लैम्प का इस्तेमाल बेटा हम कहाँ पे करेंगे, हम हमेशा स्पोर्ट्स इंडोर हॉल्स में करते हैं। कहाँ पे करते हैं, स्पोर्ट्स इंडोर हॉल्स में करते हैं। और उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो इसका इस्तेमाल फ्लड लाइट्स वगैरह में करते हैं हेलोजन लैम्प का। नेक्स्ट अगर देखा जाए sodium_vapour_lamp का इस्तेमाल आप कहाँ पे करोगे, स्ट्रीट लाइटिंग में करते हो sodium_vapour_lamp का। नियॉन लैम्प का इस्तेमाल आप एडवर्टीजमेंट में करते हो। mercury_vapour_lamp का इस्तेमाल आप कहाँ पे करते हैं, इंडस्ट्रियल लाइट में mercury_vapour_lamp का यूज़ करते हैं। sodium_vapour_lamp हमेशा हॉरिजॉन्टली प्लेस करोगे, mercury_vapour_lamp को हमेशा वर्टिकली प्लेस करोगे, हेलोजन लैम्प को हमेशा हॉरिजॉन्टली आपको प्लेस करना है, अदरवाइज इसमें जो आयोडीन होगा वो डेफिनेटली आपके आयोडीन जो है आपकी हाई एटॉमिक वेट के कारण बॉटम पे आ जाएगा और उस डिफ्यूज़ हो जाएगा, जो कि आपके ब्लैक स्पॉट प्रोड्यूस कर देगा।
तो यहाँ पे ए का वन हो गया बेटा, तो आंसर या तो बी होगा या तो सी। हेलोजन लैम्प बी का चार हो गया, बी का चार का मतलब ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट है। तो इस तरह से आप आंसर दे सकते हो कि एक दो मैच कराओ, जो नहीं है वही आपका आंसर हो जाएगा। तो सी का दो है मतलब सोडियम का स्ट्रीट लाइटिंग, यहाँ पर डी का फाइव है मतलब नियॉन का एडवर्टीजमेंट, और ई का अगर देख सकते हैं यहाँ पे थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बेटा आते हैं अगले क्वेश्चन पे। लिस्ट वन और लिस्ट टू को मैच करना है और बताना है इसकी इफिशियंसी के टर्म में। इनकैंडेसेंट लैम्प की इफिशियंसी सबसे कम होती है, नॉर्मली 10 से 18 ल्यूमेन पर वॉट, मतलब ए का दो हो जाएगा बेटा, ए का दो, ए का दो मतलब ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। दूसरा sodium vapour lamp, sodium vapour lamp है, LED है। सपोज आप एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करो तो LED आपको पता है यार, LED की इफिशियंसी कितनी होती है सबसे हाईएस्ट कितना, 120 से लेके 200 ल्यूमेन पर वॉट. तो सी का क्या है चार। अब आप देखो यहाँ पर क्या है, सी का चार मतलब ऑप्शन क्या है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा बेटा। मीन्स बी का वन होगा, डी का थ्री होगा। मतलब sodium_vapour_lamp की एफिशिएंसी कितनी है आपको पता है 40 से 50 ल्यूमेन पर वॉट, और CFL की एफिशिएंसी कितनी है 50 से लेके 90 ल्यूमेन पर वॉट. तो एफिशिएंसी भी आपको सारी मेंशन हमने कर दी है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और ये हमारा, अ, देखें तो इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, लिस्ट वन और लिस्ट टू को मैच कराना है और ये देखना है कि आवर्स किसका क्या है, हर लैम्प्स का लाइफ स्पैन कितना है। तो इनकैंडेसेंट का लाइफ स्पैन सबसे कम होता है, तो इसका मतलब ए का पाँच या तो पहला दूसरा सारे ऑप्शन हो सकते हैं, यहाँ पर सारे ऑप्शन हो सकते हैं, कोई करेक्ट नहीं अभी बोल सकते हैं। दूसरा अगर हम बात करें यहाँ पर सबसे हाईएस्ट किसका होता है, LED का, तो LED का आप देख सकते हो लगभग लगभग चालीस हज़ार घंटे है, मतलब डी का वन हो जाएगा बेटा। और अगर डी का वन है तो ये गलत हो जाएगा, यहाँ पर ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, डी का वन मतलब ऑप्शन बी करेक्ट हो गया। तो बेटा हम ये लिख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी करेक्ट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बी का चार है, मतलब sodium_vapour_lamp का अगर देखा जाए तो तीन हज़ार घंटे होता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए यहाँ पर अगर हम बात करें सी का तीन है, सी का तीन mercury_vapour_lamp का अगर देखा जाए तो बीस हज़ार घंटे होता है, जैसा कि हमने ऑलरेडी आपको लिखवाया हुआ है। नियॉन लैम्प का अगर देखा जाए लाइफ एक्सपेक्टेंसी, तो नियॉन लैम्प के लिए मतलब ई का वन हो ज-, ई का दो हो जाएगा, तो नियॉन लैम्प के लिए आप देखोगे दस हज़ार घंटे है। तो ये सारा का सारा हमने आपको मैच करा दिया। तो सबसे हाईएस्ट किसका है, चालीस हज़ार घंटे किसका, LED का। सबसे कम कितना है, इनकैंडेसेंट का कितना, एक हज़ार घंटे है। क्लियर है, ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको याद रखने होंगे बेटा, ठीक है। तो आते हैं अपने अगले क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है ये हमारे सीरीज का इस प्रैक्टिस सेट फोर में। नॉर्मली अगर देखा जाए तो यहाँ पर, अ, ऑपरेशंस जो आप परफॉर्म करते हैं, जैसे स्विंग सिलाई का काम करते हैं, ऑपरेशन टेबल पे ऑपरेशन देखते हैं, रेलवे प्लेटफॉर्म, क्लासरूम्स वगैरह, तो वहाँ पे कितनी ल्यूमिनस इंटेंसिटी होनी चाहिए, इस तरह के भी क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो ये नॉर्मली रटने वाली चीज़ें हैं, तो इसलिए आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है।
कि सिलाई की operation table, railway platform, classroom या अदर एप्लीकेशंस के लिए कितना ल्यूमिनस इंटेंसिटी होना चाहिए। तो बेटा इसके लिए हम एक टेबल डिस्कस करेंगे जहां पर हम टाइप ऑफ वर्क लिखेंगे कि कौन से वर्क को हम परफॉर्म करते हैं और उसके साथ साथ उन वर्क के लिए ल्यूमिनस इंटेंसिटी कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पर हम देखेंगे टाइप ऑफ वर्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइप ऑफ वर्क देखेंगे और उसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि इल्यूमिनेशन लेवल की रिक्वायरमेंट कितनी है, इल्यूमिनेशन लेवल की रिक्वायरमेंट कितनी है, और ये हम मेज़र किस में कर रहे हैं, लक्स में मेज़र कर रहे हैं, ठीक है, या ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर में, ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर में मेज़र कर रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर अगर देखते हैं, सबसे पहला अगर आपको देखा जाए यहाँ पर कार पार्किंग, तो बेटा कार पार्किंग के लिए अगर पूछा जाए कि कितने, तो बहुत ज़्यादा इल्यूमिनेशन की ज़रूरत नहीं है कार पार्किंग में, तो लगभग लगभग 20 लक्स अगर है तो सफिशियंट है कार पार्किंग के लिए। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो अगर आपसे पूछा जाए कि कोई एंट्रेंस वगैरह है जहाँ पर प्रवेश द्वार है, या उसके साथ साथ अगर देखें कोई कॉरिडोर है, कॉरिडोर के साथ साथ अगर देखें कोई स्टेयर्स है या आपके किचन वगैरह हैं, स्टेयर्स या किचन वगैरह हैं, तो वहाँ पर इल्यूमिनेशन लगभग लगभग 100 लक्स की रिक्वायरमेंट होती है। नेक्स्ट अगर आपसे पूछा जाए कि होम्स वगैरह में या थिएटर वगैरह में, थिएटर्स वगैरह में, इसके साथ साथ अगर देखें तो कैंटीन्स, कैंटीन्स या वॉशिंग एंड पॉलिशिंग के लिए, किसके लिए, washing and washing and polishing के लिए कितने लक्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो थोड़ा सा ज़्यादा लगभग लगभग डेढ़ सौ लक्स की रिक्वायरमेंट हो जाती है। ऑफिस वर्क आपके हैं, ऑफिस वर्क या क्लासेस वगैरह के लिए कितने लक्स की रिक्वायरमेंट होती है, कितना इल्यूमिनेशन लेवल की रिक्वायरमेंट होती है, लगभग लगभग आप देखेंगे तो ढाई सौ, दो सौ पचास आपके ऑफिस वर्क या क्लासेस वगैरह कंडक्ट कराने के लिए रिक्वायरमेंट होती है। मेंटेनेंस रिपेयर्स के लिए, maintenance and and repairs, maintenance and repairs के लिए कितने लक्स की रिक्वायरमेंट होती है, लगभग लगभग आपके 300 लक्स की रिक्वायरमेंट होती है। ये सारे के सारे पॉइंट्स बेटा आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट अगर देखा जाए, कोई भी पूछे कि सिलाई के लिए कितनी रिक्वायरमेंट होती है, तो सिलाई के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है लक्स की, ये ज़्यादा होगी, because सीविंग करोगे तो वहाँ पे आपको ज़्यादा लक्स की रिक्वायरमेंट है, तो ये 700, ये ध्यान रखना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिलाई के लिए कितने लक्स की रिक्वायरमेंट है, 700 लक्स की रिक्वायरमेंट है। नेक्स्ट अगर देखा जाए कि ऑपरेशन थिएटर पे हमें कितने लक्स की रिक्वायरमेंट होगी, तो ऑपरेशन थिएटर में अगर देखा जाए तो यहाँ पर कितने लक्स की रिक्वायरमेंट है। नॉर्मली अगर देखा जाए तो ऑपरेशन थिएटर में वो भी कैसे, टेबल पर जहाँ पे आप ऑपरेशन कर रहे हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रिसीजन वर्क है और काफ़ी हाई प्रिसीजन वर्क होने के कारण यहाँ पर लगभग लगभग अगर देखा जाए तो थिएटर में अगर हम बात करें तो ऑपरेशन थिएटर में 1000 ल्यूमेन की ज़रूरत है। कितनी?
1000 ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर की। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो 1000 लक्स की ज़रूरत है। बट हम बात करें अगर ऑपरेशन टेबल पर कितनी ज़रूरत है, ध्यान रखना ऑपरेशन टेबल पे बेटा तो लगभग लगभग 2000 लक्स की रिक्वायरमेंट हो जाती है। तो ऑपरेशन टेबल पे ज़्यादा होगा, ऑपरेशन थिएटर में 1000 तो ऑपरेशन टेबल पे 2000। और अगर हम बात करें कि प्रिसीजन वर्क के लिए इल्यूमिनेशन की रिक्वायरमेंट क्या होगी, तो यही 2000 lux for other other precision work. कोई भी आप अलग अलग से आप कोई भी काफ़ी ज़्यादा प्रिसीजन वर्क कर रहे हैं तो वहाँ पर 2000 लक्स की रिक्वायरमेंट होगी। तो क्या-क्या पॉइंट्स आपको याद रखने हैं इसमें, आपको याद रखना है एंट्रेंसेस वगैरह में, स्टेयर्स में, किचन में, कॉरिडोर में कितने लक्स की रिक्वायरमेंट है, 100 लक्स की। कार पार्किंग के लिए 20 लक्स की, होम्स में, थिएटर में, कैंटीन में, वॉशिंग एंड पॉलिशिंग में 150 लक्स की, ऑफिस वर्क या क्लासेस वगैरह में 250 की, मेंटेनेंस और रिपेयर्स के लिए, बाथरूम्स वगैरह के लिए 300 लक्स की, सिलाई वगैरह के लिए 700 लक्स की, ऑपरेशन थिएटर में 1000 लक्स। लेकिन जब आप ऑपरेशन टेबल पे जाते हो तो वहाँ पे 2000 लक्स की रिक्वायरमेंट होती है। और अदर प्रिसीजन वर्क के लिए भी आपको लगभग लगभग आप देखते हैं तो 1500 से 2000 लक्स की रिक्वायरमेंट हो जाती है बेटा। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। क्लियर है? I think इसमें कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। तो चलिए अपने क्वेश्चन पे आते हैं। सिलाई के लिए, सिलाई के लिए कितने लक्स की रिक्वायरमेंट है? हमने आपको बोला 700 लक्स, तो इसका मतलब ए का 2 हो गया। कोई ऐसा ऑप्शन, ऑप्शन सी या डी करेक्ट होगा, ए और बी तो गलत हो गया। इस तरह से ही आपको क्वेश्चन भी एग्जाम में करना है। ऑपरेशन टेबल पर कितने लक्स की रिक्वायरमेंट है? 4000 लक्स की रिक्वायरमेंट है, 4000 ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर की रिक्वायरमेंट होगी। तो यहाँ पर अगर देखा जाए बी का 4 है तो बी का 4, बी का 4, मतलब यहाँ पे सी और डी दोनों हो सकता है, अभी बोल नहीं सकते हैं। बेटा जब हम क्लासरूम की बात करें तो क्लासरूम में कितने लक्स की रिक्वायरमेंट है? 250, क्योंकि रेलवे प्लेटफॉर्म अगर हमने नहीं बताया तो आप एलिमिनेशन मेथड से यूज़ कर सकते हैं। क्लासरूम में 250 लक्स की ज़रूरत है तो 250 लक्स का मतलब डी का 1, और डी का 1 ऑप्शन कहाँ पे है? डी का 1 ऑप्शन आपके ऑप्शन डी में है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन सी भी गलत है क्योंकि यहाँ पर ये आंसर मैच कर रहा है। और रेलवे प्लेटफॉर्म पे अगर देखा जाए तो लगभग लगभग आपके 200 ल्यूमेन की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि रेलवे प्लेटफॉर्म के लिए, रेलवे प्लेटफॉर्म के लिए कितने लक्स की ज़रूरत है? लगभग लगभग आपके 200 लक्स की रिक्वायरमेंट होती है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। Is that clear? कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए बेटा। तो आज की क्लासेस में इतना ही, और यहीं पे आपका इल्यूमिनेशन कंप्लीट होता है। इल्यूमिनेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूटिलाइजेशन में 8 से 10 क्वेश्चन अगर आते हैं तो बेटा यहाँ इल्यूमिनेशन में आप देखोगे तो 3 से 4 क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो यहाँ पे हमने बहुत अच्छे तरीके से इल्यूमिनेशन को कंप्लीट किया है।
एक बार आप इन चार वीडियोस को अगर अच्छे से समझ लेते हो, अच्छे से पढ़ लेते हो, सीख लेते हो, तो आपको एक्स्ट्रा कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप इस क्वेश्चंस की केवल प्रैक्टिस कीजिएगा और कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स जो हमने आपको दिए हैं वो आप नोट्स भी अच्छे से करिएगा। इवन मैंने आपको पूरा कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स पढ़ा दिया यार विथ डिटेल्स, आपको अलग से कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं एक अगले एपिसोड में एक नए जोश और एक नए जुनून के साथ, जहां पर हम डिस्कस करेंगे अब इलेक्ट्रिक वेल्डिंग के बारे में। तो इलेक्ट्रिक वेल्डिंग की क्लास हम नेक्स्ट सेशन में लेके आएंगे प्रैक्टिस सेट फाइव में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले एपिसोड में। Thank you so much to all of you.